जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार में। कैसे हैं आप लोग बताइए। तो शुरुआत करते हैं आज के TIME SPEED-DISTANCE को लेकर और आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पर अगला सवाल हम यहाँ देखते हैं, अगला सवाल क्या है। A takes 2 hour 30 minute more than B to walk 40 kilometer. If A double his speed, then he can make it in 1 hour less than B. How much time does A require for walking a 40 kilometer distance? अब अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर, तो इस छोटी सी बात को समझना है। यहाँ पर है ना, बी को जबरदस्ती का बलि का बकरा बनाया गया है, बी की तो यहाँ जरूरत भी नहीं है। ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का ऐसा खतरनाक क्वेश्चन है जो जबरदस्ती का बी को लेकर आता है और उससे मेरे भाई जबरदस्ती का कंपैरिजन करवाता है, बल्कि यहाँ पर बी की कोई आवश्यकता नहीं है, कोई आवश्यकता नहीं है, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। पहले यहाँ पर क्या कहा गया कि ए दो घंटा तीस मिनट ज़्यादा लेता है बी से। मान लेता हूँ मैं यहाँ पर कि ये हमारा ए है और ये हमारा बी है। ए जो है हमारा कितना ले रहा है, तो दो घंटा तीस मिनट ज़्यादा, यानी कहने का मतलब ढाई घंटा ज़्यादा ले रहा है। और किससे ले रहा है मेरे भाई, बी से ले रहा है। फिर कहा गया ए के मन में अचानक से जो है चेंज आया, ए ने अपने स्पीड को डबल किया और अब वह एक घंटा कम ले रहा है बी से। ए ने अपने ही स्पीड को डबल कर दिया और अब वह क्या कर रहा है, तो इससे एक घंटा कम ले रहा है। समझ में आ गया बात यहाँ पे। तो कहा गया how much time does A require for walking a 40 kilometre distance. तो अगर वह 40 किलोमीटर की दूरी को अपने ही चाल से तय करे तो कितना समय लगेगा, ठीक है। तो मैंने क्या कहा कि बी को जबरदस्ती का बलि का बकरा बनाया गया है। कारण हम आपको बताते हैं भाई, ए का टाइम ए से ही कंपेयर कर लो ना। उदाहरण के तौर पे ऐसे समझते हैं, <clears throat> जैसे मान लीजिए कि पहले मैं आपसे दो घंटे ज़्यादा ले रहा था, अब मैं आपसे एक घंटे कम ले रहा हूँ। इसका मतलब मैंने सुधार कितने का किया है, तीन घंटों का। मान लीजिए पहले आप किसी काम को नौ घंटे में करते थे, हम आपसे दो घंटे ज़्यादा लेते थे, यानी ये ग्यारह घंटे, और अब हम आपसे एक घंटे कम ले रहे हैं, यानी आठ घंटे। यानी मेरा खुद का पहले का समय आठ घंटा, अब का समय ग्यारह, जैसे खुद का पहले का समय ग्यारह घंटा, अब का समय आठ घंटा। तो मैं अपने टाइम में देखूं तो मैंने अपने टाइम में तीन घंटे का इंप्रूवमेंट किया हुआ है। बी से क्या मतलब है, बी कौन है मेरा, कोई नहीं लगता यार, ठीक है। तो मैं अपने ही टाइम में अगर देखूं तो मैंने तीन घंटे का सुधार किया। एग्जैक्टली वही बात है यहाँ पर कि ये पहले ढाई घंटे ज्यादा लेता था, अब एक घंटे कम लेता है, यानी इसने अपने अंदर सुधार किया साढ़े तीन घंटे का। मैं पहले आपसे ढाई घंटे ज्यादा लेता था, अब एक घंटे कम ले रहा हूं, यानी मैंने सुधार कर लिया साढ़े तीन घंटे का। तो वही बात है। और ये साढ़े तीन घंटे का सुधार क्यों हुआ, क्योंकि मैंने अपनी स्पीड को डबल किया। तो अगर आप ए के रेफरेंस में देखोगे तो आप ए के रेफरेंस में क्या बोलोगे, बोलोगे सर देखिए स्पीड जो है ना वो डबल हो गई। स्पीड हमारी क्या हो गई, जैसे मानो एक से हमारी दो हो गई, तो टाइम भी हमारा क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, यानी टाइम हमारा दो से एक हो जाएगा।
पहले मैं ढाई घंटे ज़्यादा लेता था, अब मैं एक घंटे कम लेता हूँ, यानी मैंने सुधार कर लिया कितने का, साढ़े तीन घंटे का। तो एक यूनिट का मतलब यहाँ कितना हो जाएगा, एक यूनिट का मतलब साढ़े तीन घंटे। तो मेरे भाई पहले मैं दो घंटे समय लेता था, यानी साढ़े तीन इंटू दो हमारा सात घंटे का समय हो जाएगा, करेक्ट आंसर। यानी ए अगर वहीं 40 किलोमीटर चलना चाहता है और उसी चाल से चलना चाहता है तो उसे कितने घंटे लगेंगे, सात घंटे लगेंगे। ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा क्या है, करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर हमारा तीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन क्या कहा है, CGL का प्री का क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है। देखिए 40 किलोमीटर की दूरी को तय करने में ए को बी से दो घंटे अधिक लेता है। अगर ए अपनी चाल को दोगुना कर दे तो वह 80 किलोमीटर की दूरी तय करने में बी से हमारा जो है वो <clears throat> डेढ़ घंटा अधिक लेता है। बी को अपनी चाल से 120 किलोमीटर की दूरी को तय करने में कितना समय लगेगा? बहुत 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 जबरदस्त क्वेश्चन, ठीक है, बहुत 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 जबरदस्त क्वेश्चन है मेरे भाई यहाँ पे। तो क्या कहा गया है, 40 किलोमीटर की दूरी तय करने में ए बी से दो घंटा अधिक लेता है। यदि ए अपनी चाल को दोगुनी कर दे तो 80 किलोमीटर की दूरी में वह बी से इतना घंटा अधिक लेगा। ठीक है, अब यहाँ समझना, दोनों जगह डिस्टेंस अलग अलग है। मैं चाह रहा हूँ कि दोनों के डिस्टेंस को मैं सेम कर दूँ। दोनों के डिस्टेंस को मैं अगर सेम नहीं करूँगा तो मुश्किलें हो जाएंगी। या तो मैं इसको भी 40 घंटे पे लेकर आ जाऊँ, 40 किलोमीटर वाला कंसेप्ट पे, या फिर मैं यहाँ पर जो है इसे अस्सी किलोमीटर बना दूँ। तो जैसे क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि मानो 40 किलोमीटर की दूरी थी तो ए जो है हमारा वो बी से कितना समय ज़्यादा लेता था, ए बी से हमारा दो घंटे ज़्यादा लेता था। कितने किलोमीटर की ये बात है, तो ये बात है हमारी 40 किलोमीटर की। उसके बाद ए ने जो है यहाँ पर साफ तौर पर कहा है ए अपनी चाल को दोगुना कर देता है। कितना कर देता है मेरे भाई, यहाँ पर दोगुना कर देता है, तो 80 किलोमीटर के लिए, ठीक है, 80 किलोमीटर के लिए मेरे भाई यहाँ पर ये क्या करेगा, तो बी से डेढ़ घंटा अधिक लेगा। डेढ़ घंटे का मतलब यहाँ पर 90 मिनट हो जाएगा। ठीक है, डेढ़ घंटे का मतलब कितना हो जाएगा, 90 मिनट हो जाएगा यहाँ पर। तो अब वह क्या कर रहा है, तो 90 मिनट अधिक ले रहा है। दोबारा से मैं बता रहा हूं आपको, पहले यहाँ पर वह दो घंटे अधिक लेता था और अब वह बी से डेढ़ घंटा अधिक लेता है। दोनों में फर्क है यहाँ पे। ठीक है, A takes two hour more than B to cover a distance of forty, if A double his speed he takes इतना our more than इतना। अब हम कैसे करेंगे, क्या ये दोनों डिस्टेंस बराबर है? तो बोलेंगे नहीं सर बराबर नहीं है। अगर बराबर नहीं है तो आप इसे बराबर करो। जैसे 80 किलोमीटर के लिए ये 90 मिनट ज़्यादा लेता है, तो अगर मैं यहाँ इसे काट के और मैं कहूँ 40 किलोमीटर के लिए क्या होगा, तो बोलोगे सर अब 40 किलोमीटर के लिए देखो 80 किलोमीटर के लिए 90 घंटे अधिक लेता है, तो 40 किलोमीटर के लिए 45 मिनट जो है वो क्या लेगा, अधिक लेगा। क्योंकि अगर आपने डिस्टेंस को आधा किया तो समय भी आधा हो जाएगा। समझ रहे हो ना। जैसे मानो यहाँ से मुंबई जो है वो हज़ार किलोमीटर है, हज़ार किलोमीटर को तय करने में पाँच घंटे, तो 500 किलोमीटर को तय करने में ढाई घंटे, वही वाली बात हो जाती है। तो अगर मैं कह रहा हूँ 80 किलोमीटर उसको जाना है तो 90 मिनट अधिक लगाने पड़ते हैं, अगर आधी दूरी जाएगा तो आधा समय अधिक जाएगा।
समझिएगा। तो अगर हम ए की तुलना में बात करें तो हम यहाँ पर कहेंगे भाई ए तुमने अपने स्पीड के साथ क्या कर लिया, तुमने अपने स्पीड के साथ दोगुना कर लिया, तो तुम्हारा समय यहाँ क्या हो गया, तुम्हारा समय यहाँ पर आधा हो गया। पहले तुम दो घंटा ज़्यादा लेते थे, दो घंटे का मतलब कितना मिनट, 120 मिनट ज़्यादा लेते थे, और आज के समय में तुम 45 मिनट ज़्यादा ले रहे हो, यानी तुमने अपने अंदर सुधार कितने का किया है, पिछहत्तर मिनट का। बहुत लोग यहाँ क्या करेंगे, इन दोनों को जोड़ देंगे, ऐसा नहीं है, दोनों को तब जोड़ा जाता है। इस वाले केस में हमने इसीलिए जोड़ा था, अगर आप बात करोगे तो ढाई घंटे को और एक घंटे को इसीलिए हमने जोड़ा था क्योंकि पहले यहाँ पर कहानी ये थी कि मैं आपसे पहले ढाई घंटे ज़्यादा लेता था, अब एक घंटे कम लेता हूँ। तो यानी अगर ऐसे समझ लीजिए कि पहले ढाई घंटे ज़्यादा लेता था, अब एक घंटे कम लेता हूँ, इसीलिए पूरे गैप को मुझे जोड़ना होता है। लेकिन अगर मैं मान लो यहाँ पर ये बोलूँ पहले मैं आपसे दो घंटे ज़्यादा लेता था और अब मैं आपसे एक घंटे ज़्यादा लेता हूँ, इसका मतलब मैंने मात्र सुधार ही एक घंटे का किया है। पहले मैं आपसे पाँच घंटे ज़्यादा लेता था, अब मैं आपसे दो घंटे ज़्यादा लेता हूँ, यानी मैंने सुधार तीन घंटों का किया है। ठीक है, तो अर्ली अर्ली लेट लेट में माइनस होता है, इस बात का ध्यान रखो। तो पहले ये बंदा 120 मिनट ज़्यादा लेता था और अब ये 45 मिनट ज़्यादा ले रहा है, यानी थोड़ा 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 करके इसने कितने का सुधार कर लिया अपने अंदर, तो 75 मिनट का। यानी ये जो है ना कम किया है इसने, यानी यहाँ पर एक यूनिट की वैल्यू हमारी कितनी है, तो एक यूनिट की वैल्यू हमारी 75 मिनट है मेरे भाई। कितनी मिनट है, तो एक यूनिट की वैल्यू हमारी 75 मिनट है। तो उस केस में पहले हमारा एक को समय कितना लगता था, तो पिचहत्तर इंटू दो यानी डेढ़ सौ मिनट लगते थे। ये हमारा एक को समय लगता था, कितना, एक को समय लगता था। और क्वेश्चन में यहाँ पर यह कहा गया कि पहले ए जो है ना इससे दो घंटे ज्यादा लेता था, क्या लेता था, दो घंटे ज्यादा लेता था। अब एक बात बताओ, आज के समय अगर हम बात करें तो मुझे किसी यात्रा को ट्रैवल करने में यहाँ पर जो है वो <clears throat> डेढ़ सौ मिनट लग रहे हैं, या ऐसे कह लो यहाँ पर ढाई घंटे लग रहे हैं। मैं किसी दूरी को ढाई घंटे में ट्रैवल कर रहा हूँ और पता चल रहा है कि मैं आपसे दो घंटे ज़्यादा ले रहा हूँ। ऐसे समझ लो मैं जो है यहाँ पर पाँच घंटे में ट्रैवल कर रहा हूँ और पता चले कि मैं दो घंटे ज़्यादा ले रहा हूँ, इसका मतलब आप मेरे से दो घंटे कम ले रहे हो, यानी आप तीन तीन घंटे ले रहे हो। मैं किसी यात्रा को नौ घंटे में ट्रैवल करता हूँ और पता चले मैंने आपसे सात घंटे ज़्यादा लिए हैं, यानी आपने मेरे से सात घंटे कम लिए हैं, तो नौ में से सात गया तो दो आ जाएगा। उसी तरीके से अगर हम यहाँ बात करते हैं तो ये जनाब डेढ़ सौ मिनट का मतलब हो गया यहाँ पर ढाई घंटे, यानी ये जो है ए अगर पहले बात करोगे तो पहले उसी ट्रैवल को ट्रैवल करने में ढाई घंटे लेता था, ठीक है। और ये यहाँ पर जो है दो घंटे ज़्यादा था तो इसमें से दो घंटे माइनस कर दोगे तो बी का समय निकल जाएगा, निकलेगा नहीं तो बोलोगे हाँ सर। यानी अगर हम बात करते हैं तो यही 40 किलोमीटर के दूरी को ट्रैवल करने में मेरे भाई बी को जो समय लगता था ना, जो टाइम लगता था वो कितना लगता था, तो बोलोगे सर इससे दो घंटा कम, यानी 2.5 आवर में से आप यहाँ पर जो दो घंटा माइनस कर दो तो यानी आधा घंटा लगता था मेरे भाई।
कितना लगता था? आधा घंटा या पॉइंट फाइव आवर कह लो, that would be enough कि सर पॉइंट फाइव आवर यानी आधा घंटा लगता था। अब हमसे क्वेश्चन में कहा गया to cover a distance of 120 kilometre how much time will B take to travel at same speed. 120 kilometre को तय करने के लिए कितना लगेगा? तो भाई 40 किलोमीटर को तय करने के लिए आधा घंटा, तो अगर हम दूरी को बढ़ाएंगे या दूरी को तीन गुना करेंगे तो मेरे भाई समय भी तीन गुना हो जाएगा। यहाँ पर आधा का तीन गुना कितना हो जाता है? डेढ़ घंटा हो जाता है। तो करेक्ट आंसर कितना होगा? डेढ़ घंटा। कौन सा ऑप्शन है? तो option number D for Devsena answer है भाई। समझ गए? तो बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन था और आप इसको तरीके से इसका आंसर दे सकते थे। मुझे तो बहुत मज़ा आता है ऐसे सवालों में। ठीक है, टीएसडी तो ऐसा है कि बस टीएसडी इज लव। आ जाइए, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पर एक और क्वेश्चन, चौथा नंबर सवाल, वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, ये क्वेश्चन कुछ सिखाने आया है आपको, और ये क्वेश्चन है ना जब से आज के बाद यहाँ पर, ठीक है, अब जैसे मानो क्वेश्चन क्या होता है, क्वेश्चन कुछ आपके ऐसे आएंगे, यदि आप अपने स्पीड में थोड़ा सा बढ़ा लेते हो तो आपका समय कम लग जाता है, या अगर आप अपने स्पीड को कम कर लेते हो तो समय आपका बढ़ जाता है। उस केस में आपका रिलेशन क्या होगा? ठीक है, तो उस केस में एक बहुत ही ज़बरदस्त रिलेशन होता है और वो आपको ध्यान रखना होता है, और वो क्या होता है वो समझिए। तो वो जो रिलेशन होता है मेरे भाई, वो यहाँ पर ये होता है कि डिस्टेंस बराबर S one into S two, ठीक है, डिवाइडेड बाई यहाँ पर S one minus S two, ठीक है, इंटू यहाँ क्या हो जाएगा, इंटू यहाँ पर हो जाएगा डिफरेंस ऑफ टाइम। ये मेरे भाई ध्यान रखना। असल में यहाँ पर क्या होता है, दो कंसेप्ट होते हैं। अभी तो आप लोगों को अगर बेसिक से पढ़ाना होता है, जैसे मैं अभी ऑफलाइन में पढ़ा रहा हूँ, तो बहुत डिटेल में प्रूफ निकाल निकाल के पढ़ाता कि ये फॉर्मूला कहाँ से आया और भी चीज़ें क्या होती हैं, कहाँ नहीं होती हैं, बट अभी हमारे पास उतना टाइम नहीं है। ठीक है, तो असल में मैं आपको इतना बता देता हूँ ज़रूर कि जैसे टाइम पर आधारित दो प्रकार के प्रश्न आते हैं, और ये दो प्रकार के प्रश्न क्या होते हैं, तो पहला यहाँ पर हो जाता है कंसेप्ट ऑफ टोटल टाइम, अगर मैं यहाँ लिख दूँ तो ठीक है, क्या हो जाता है कंसेप्ट ऑफ टोटल टाइम मेरे भाई, और दूसरा यहाँ पर क्या हो जाता है, तो दूसरा यहाँ पर हो जाता है concept of difference of time. ठीक है, क्या हो जाता है concept of difference of time. और ये दोनों के ऊपर एसएससी दबा के क्वेश्चन पूछती है बढ़िया तरीके से, मतलब फेवरेट हो जाती है यहाँ पर एसएससी का ये। अब जैसे मानो ये दोनों कंसेप्ट पर क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो यहाँ पर क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, दोनों में सेम फॉर्मूला लगता है। यहाँ पर जो लगेगा याद रखना S one into S two. Total का मतलब क्या होता है, टोटल का मतलब होता है जोड़ना। अब ये टोटल टाइम और डिफरेंस ऑफ टाइम क्या है, ये भी थोड़ा सा इलेबोरेट कर देते हैं और ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। जैसे मान लो कि दो पॉइंट है यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ पर क्या है, ए हो गया और ये सी हो गया, और बीच में एक पॉइंट है बी नाम का। या ऐसे कह लो यहाँ पर कि सर ये दो पॉइंट हो गए हमारा, एक पॉइंट ए हो गया और एक पॉइंट बी हो गया। तो क्वेश्चन में कहा जाता है ठीक है कि जैसे मानो मैं यहाँ से यहाँ तक गया और फिर मैं यहाँ से यहाँ तक आया और इस केस में मुझे पूरे के पूरे लग गए पाँच घंटे। यदि मेरे जाने की स्पीड फलाना थी और आने की स्पीड फलाना थी, डिस्टेंस कितना होगा? इसको हम लोग कहते हैं कंसेप्ट ऑफ टोटल टाइम, कि जाने का समय टी वन, आने का समय टी टू, यानी T one plus T two हमें दिया जाएगा। तो जब T one plus T two हमें दिया जाएगा तो उस केस में हम स्पीड की जो वैल्यू रखेंगे या जो फॉर्मूला हमारा अप्लाई होगा ना, वो हमारा ये हो जाएगा डिस्टेंस बराबर S one into S two divided by यहाँ पर S one plus S two into कितना हो जाएगा, इंटू हमारा हो जाएगा यहाँ पर ब्रैकेट में आप लिख लो टोटल टाइम। टोटल टाइम कह लो या जो टाइम दिया गया होगा वो लिख लो, वो ज़्यादा बेहतर होगा मेरे भाई। ठीक है, ये डायरेक्ट फॉर्मूला आप अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा यहाँ पर हो जाता है concept of difference of time. Concept of difference of time का मतलब क्या होता है, जैसे मान लीजिए कि आप ए से बी तक पहुंचे और वापस आने में आपको दो घंटे ज़्यादा लग गए, ट्रैफिक मिल गया, कुछ मिल गया, कुछ और हो गया, या क्या पता वापस आने में आपको ज़्यादा ना लग के दो घंटे कम लग जाए यहाँ पर। ठीक है, तो उस केस में यहाँ पर आप कैसे करोगे, <clears throat> आपके पास समय का क्या है, एक डिफरेंस आ चुका है, जाने और आने में दो घंटे का डिफरेंस, जाने आने में तीन घंटे का डिफरेंस। तो उस केस में डिस्टेंस का जो फॉर्मूला होता है ना हमारा, वो हमारा हो जाता है S one into S two divided by S one minus S two. Total time में प्लस होता है, डिफरेंस ऑफ टाइम में माइनस होता है, और इंटू हमारा हो जाएगा किसके, तो इंटू हमारा हो जाता है डिफरेंस इन टाइम के। इंटू हमारा क्या हो जाएगा, तो डिफरेंस इन मेरे भाई टाइम के, ये ध्यान रखना है। यहाँ पर टोटल सम ऑफ टाइम लिखेंगे, यहाँ पर डिफरेंस इन टाइम लिखेंगे, ये बहुत ज़रूरी है। ठीक है, अब जैसे मान लीजिए ये पहला क्वेश्चन आपका आया, ये डिफरेंस ऑफ टाइम के ऊपर आधारित है, CGL का पूछा गया सवाल। कहा गया कि अखिल को 30 मिनट ज़्यादा लगते हैं किसी दूरी को ट्रैवल करने में 150 किलोमीटर को। अगर वह 10 किलोमीटर प्रति घंटा स्लो जाता है तो यहाँ पर जो है how much time will he take to drive 90 kilometre if he drive 15 kilometre per hour slower than usual speed. आसान भाषा में बताएं तो अखिल 150 किलोमीटर की दूरी तय करने में 30 मिनट का अतिरिक्त समय लेता है। उसको 150 जाना है, नॉर्मल चाल से जाता तो यहाँ पर नॉर्मल टाइम लगता। अब यहाँ पर क्या किया है उसने, अपने स्पीड को कम कर दिया है। यदि वह अपने सामान्य गति से 10 किलोमीटर प्रति घंटे धीरे से ड्राइव करता है, ठीक है, यदि वह अपने स्पीड को कम करता है तो उसे 30 मिनट ज़्यादा लग जाते हैं। यानी एक डिफरेंस ऑफ टाइम आ गया कि नहीं आ गया। जब मैं आपसे ये बोलूँ कि मुझे अब 5 घंटे ज़्यादा लग रहे हैं, इसका मतलब वो डिफरेंस ऑफ टाइम है। ठीक है, मुझे 6 घंटे ज़्यादा लग रहे हैं, इसका मतलब वो डिफरेंस ऑफ टाइम है। तो डिफरेंस ऑफ टाइम जहां पर भी आ जाता है आपको अपना फॉर्मूला याद रखना है कि डिस्टेंस बराबर S one into S two divided by इतना। यहाँ पर जब भी ऐसा क्वेश्चन आए कि उससे इतना घंटा ज़्यादा लग गया, उतना घंटा कम लग गया, डिफरेंस ऑफ टाइम, तो यहाँ पर सीधा बोलोगे सर आपने पढ़ाया था कि डिस्टेंस बराबर S one into S two divided by क्या हो जाएगा S one minus S two, और इंटू यहाँ डेल टी लिख लोगे तो ज़्यादा बेहतर है। डेल टी का मतलब डिफरेंस ऑफ टाइम होता है।
कितने की दूरी आपने ट्रेवल की है? तो डेढ़ सौ किलोमीटर की दूरी। और कहा गया यदि आपने अपने स्पीड को 10 किलोमीटर कम किया, यानी यहाँ पर एस और दूसरा स्पीड है इससे 10 किलोमीटर कम, क्योंकि स्पीड के बारे में कोई चर्चा नहीं है। कहा गया आपने अपने स्पीड को 10 किलोमीटर प्रति घंटा कम किया तो 30 मिनट ज्यादा लग गए, यानी ये पुरानी चाल थी, अब ये नई चाल है। इन दोनों का डिफरेंस एस वन में से एस टू घटाओगे, इसमें से इसे घटाओगे, तुम्हारा आ जाएगा 10। और टाइम का डिफरेंस कितना आया है, पहले की तुलना में अब की तुलना में 30 मिनट का अंतर आया है। कितने का अंतर आया है? 30 मिनट का। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, 30 लिखेंगे। अब ये तो मिनट है ना, इसको आवर में बदलने के लिए क्या करोगे, 60 से भाग करोगे। तो आ जाइए यहाँ पर 30 से अगर आप काटेंगे दो बार में तो क्या हो जाएगा, ये 20 है और ये 150 है, टोटल मिलाकर कितना हो जाने वाला है, 3000। यहाँ पर बोलोगे s into S minus दस बराबर तीन हज़ार। अब आपके पास यहाँ से दो ऑप्शन बचते हैं। पहला ऑप्शन क्या, जाके कुतुब मीनार से कूद जाओ, नहीं वो ऑप्शन नहीं है। पहला ऑप्शन की क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करो, और नहीं तो दूसरा ऑप्शन यहाँ पर यह है कि अपने माइंड से कोई डेटा सोचो। तो मेरे को एस की वैल्यू 60 समझ में आ रही है कि अगर मैं यहाँ पर 60 लेता हूँ तो ये हमारा 60 हो जाएगा इंटू 60 में से 10 घटाएंगे 50 हो जाएगा, और ये हमारा 3000 के बराबर। तो इस तरीके से सोचना होता है, अपने थिंकिंग स्किल्स को बढ़ाना होता है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इतना पता चल गया एस की वैल्यू जनाब आपको क्या लेनी है, तो एस की वैल्यू तुरंत यहाँ पर क्या ले लेंगे आप, एस की वैल्यू 60 ले लेंगे और 60 में से यहाँ 50 को गुना करेंगे तो ऑटोमेटिक 3000 आ जाएगा। इसका मतलब एस का मान 60 है। तो या तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना के सॉल्व करो तो 60 आएगा, नहीं तो यहाँ से 60 ले सकते हो। अब क्वेश्चन में कहा गया है यहाँ पर कि how much time will he take to drive 90 kilometre if he drive 15 kilometre per hour slower than usual speed. अगर वह अपने सामान्य चाल से, अगर वह अपने सामान्य चाल से 15 किलोमीटर प्रति घंटा धीरे चलता है तो 90 किलोमीटर जाने में समय कितना लगेगा। बहुत शानदार भाई। तो टाइम बताना है, टाइम बराबर डिस्टेंस कितना हो गया 90 और स्पीड कितना हो गया 60 में से 15 घटा दो यानी 45, काटोगे तो कितना हो जाएगा 2 घंटा। ये हमारा करेक्ट आंसर है, option number B for Baahubali. ठीक है, अंकित कुमार कहते हैं सर ये किसका फॉर्मूला है, ये हमारा डिस्टेंस टाइम और स्पीड का रिलेशन है, स्पेशली तब जब हमारा एक टाइम का डिफरेंस हमें दे दिया हो। आ जाओ चलो एक और क्वेश्चन CGL के प्री का पूछा गया। देखो यहाँ पर क्या है, कहा गया है कि अगर रमन अपने बाइक से, यदि रमन अपनी बाइक 24 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल, मैंने कहा ना दो तरह के क्वेश्चन होते हैं, एक में फिक्स तुम्हें स्पीड की वैल्यू देगा कि इतने के रफ्तार से जा रहा है तो इतना लेट, तो इतने की रफ्तार से जाएगा तो इतना लेट, तो डिस्टेंस बताओ, ठीक है। और एक ऐसा होगा जहां पर तुम्हें वैल्यू देगा ही नहीं, वो भी केस हम तुम्हें लेके चलेंगे। तो यदि रमन अपनी बाइक से 24 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलता है तो कार्यालय 5 मिनट की देरी से पहुंचता है। यदि वह 30 की चाल से चलता है तो अपने कार्यालय 4 मिनट पहले पहुंच जाता है। 27 की चाल से अपने कार्यालय पहुंचने में कितना समय लगेगा।
यहाँ देख लो तो Raman drive his bike at a speed of 24 kilometre per hour reaches of it 5 minute late. पहले वो क्या था, 5 मिनट लेट, और अब वो क्या है, 4 मिनट अर्ली है। मैंने कहा था लेट और अर्ली यानी इनके समय को क्या करेंगे, जोड़ देंगे। लेट अर्ली में या अर्ली लेट में समय को क्या करते हैं, जोड़ देते हैं। तो सीधा सा बात है भाई, DISTANCE बराबर पहले उसकी रफ्तार कितने की थी, 24 की थी, और अब उसकी रफ्तार कितने की है, तो 30 की है। ठीक है, यहाँ पर रफ्तार में अंतर की बात करोगे तो 6 का है। टाइम का अंतर कितना हो जाएगा, पहले वह लेट था अब वह अर्ली है, तो दोनों के समय को क्या कर देंगे, जोड़ देंगे। तो 5 मिनट और 4 मिनट कितना हो जाएगा मुन्ना, 9 मिनट हो जाएगा। 9 मिनट का मतलब यहाँ घंटे में नौ बटे साठ हो जाएंगे। ठीक है, 30 से काटोगे तो तुम्हारा कितनी बार में जाएगा, 2 बार में, 6 और 2 12 से ये कितनी बार में, 2 बार में, यानी DISTANCE हमारा आ जाएगा 18 किलोमीटर। DISTANCE हमारा कितना आ जाएगा भाई, 18 किलोमीटर। क्वेश्चन में क्या कहा है, how much time will he take to reach the office at a speed of 27। 27 की रफ्तार से जाए कितना समय लगेगा, सीधा 40 मिनट बोल देना। कैसे, 27 तुम्हारा 3 भाग का मान है, तो यहाँ पर 18 जो है 2 भाग का मान कितना हो जाएगा, 40। बाकी फिर भी अगर तुम्हें टाइम निकालना है तो देख लो भाई, टाइम बराबर DISTANCE, DISTANCE कितना जाना है तो देखो यहाँ पर DISTANCE 18 जाना है और रफ्तार कितनी है, 27 की है। मिनट में कन्वर्ट करने के लिए किससे गुना करोगे, 60 से। क्यों मिनट में कन्वर्ट करोगे कि क्वेश्चन में सारे मिनट में ही दिए गए हैं। 9 से 18 बार में, 9 से 3 बार में, 3 से यहाँ पर 20 बार में, करेक्ट आंसर कितना हो जाएगा, 40 मिनट हो जाएगा। बिल्कुल सही तरीका है। आ जाओ, जब एक व्यक्ति अपने चाल में 6 किलोमीटर प्रति घंटे की कमी करता है, अब यहाँ देख लो, यहाँ एग्जैक्ट टाइम नहीं दिया है, यहाँ पर क्वेश्चन मैंने बदल दिया 7 के बाद से। अब यहाँ से मैंने ये देना शुरू कर दिया कि अगर कोई स्पीड को बढ़ाए फलाने से तो क्या होगा और फलाने से कम करे तो क्या होगा, but not given exact value of the speed. ठीक है, when a person decreases its speed by 6 kilometer per hour, he reaches destination 20 minutes late, while when he decreases speed by 2 kilometer per hour, he reaches 5 minutes late. Actual speed of the person, actual speed of the person यहाँ पूछा गया है। अब आप मुझे एक छोटी सी बात बताओ, मैं आपसे कह रहा हूँ यहाँ पे, <clears throat> ठीक है, यहाँ पर क्वेश्चन में एक्चुअल स्पीड ही पूछा गया, मतलब स्पीड नहीं दिया है। अब स्पीड नहीं दिया है तो कैसे करें भाई, सोचो ज़रा यहाँ पर। तो उसका भी एक तरीका है, मैंने आपसे कहा ना, ठीक है, अगर स्पीड आपको देगा तो ये S1 बन जाता है। देखो अगर स्पीड गिवन होता है तो S1 के जगह S1 लिख देते हो, S2 के जगह S2 लिख देते हो। लेकिन अगर स्पीड नहीं दिया गया होता है तो आप इसे दो अलग अलग केस मान लेते हो, और दो अलग अलग केस मान के कैसे बनाते हो, बस यहाँ पर देखना। ठीक है, कैसे करोगे यहाँ पर देखो, समझो, यहाँ पे बोलोगे DISTANCE बराबर, जब कोई व्यक्ति अपने स्पीड को 6 किलोमीटर प्रति घंटा से कम करे तो आप बोलोगे सर अगर उसकी स्पीड पहले s थी तो अब वह कम करके s minus छः बना देगा।
यहाँ पर स्पीड का डिफरेंस कितना हो जाएगा, छः मिनट। फिर यहाँ बोलोगे ठीक है, तब वह 20 मिनट लेट था, his destination 20 minute late, तो यहाँ कितना है टाइम का डिफरेंस, तो टाइम का डिफरेंस यहाँ 20 मिनट लेट है। मुझे लिख लेने दो फिर मैं आपको समझाऊंगा। फिर कहा यदि उसने अपने स्पीड को दो से कम किया, यानी यदि उसकी स्पीड पहले एस थी अब उसने एस माइनस टू कर दिया, जहाँ पर यहाँ स्पीड का डिफरेंस दो है, तो वह पाँच मिनट लेट है, यानी फाइव अपॉन सिक्सटी। अब बोलोगे सर ये क्या कर दिया आपने, मेरे भाई सही किया मैंने, यहाँ पर मैंने यहाँ दो इक्वेशन बनाए हैं, कारण हम बताते हैं। मेरा स्पीड दिया गया होता है ना, तो पहला वाला स्पीड एस वन हो जाता है, दूसरा वाला मेरा एस टू हो जाता है। इस क्वेश्चन में कहीं पर कोई स्पीड की चर्चा नहीं थी, तो मैंने पहले स्पीड को एस मान लिया और मैंने उसको रेफरेंस में ऐसे लिया, दोनों को मैंने अलग अलग केस बना दिया। मैंने कहा कि यार ये नॉर्मल यात्रा थी, अगर मैं एस के रफ्तार से जाता हूँ तो टी नाम का समय लगता है, अगर मैं अपने स्पीड में छः की कमी करूँगा तो मेरा जो समय है ना वो बीस मिनट क्या हो जाएगा, फालतू लग जाएगा, लेट हो जाऊंगा मैं। वही लिखा है ट्वेंटी मिनट लेट, ठीक है। तो मैंने इसको एक अलग केस बना लिया, इसलिए पुराना स्पीड अगर एस है तो नया स्पीड एस माइनस सिक्स, दोनों का अंतर छः का, ठीक है। पहले का टाइम टी है और अब का टाइम यहाँ टी प्लस ट्वेंटी, तो दोनों का अंतर ट्वेंटी मिनट का। फिर एक और केस माना कि पहले अगर एस के रफ्तार से जाता था टी टाइम लगता था, अब मैंने यहाँ दो के कमी की है तो समय मेरा यहाँ पाँच ज़्यादा लगा है। देखो तो ये s into S minus two हमारा हो गया। फिर उसके बाद स्पीड का डिफरेंस दो, पहले टी लगता था अब टी प्लस फाइव, टाइम का डिफरेंस पाँच मिनट, ये लिखा हमने पाँच मिनट। तो नोट बनाकर लिख भी सकते हो कि जब एग्जैक्ट स्पीड हमारा दिया गया हो तो एक इक्वेशन बनता है, लेकिन जब एग्जैक्ट स्पीड ना दिया गया हो हमारा और ये बोले फलाने से बढ़ाया फलाने से कम किया, तो दो इक्वेशन बनते हैं मेरे भाई। ठीक है, पढ़ाते पढ़ाते बच्चों को मुझे इतना याद हो गया है ना, फिक्स ही बैठ गई है माइंड में, इस तरीके से इसीलिए क्वेश्चन सेट कर पाता हूँ। पहले सिंगल केस पर दिया, फिर उसके बाद फिक्स स्पीड पर दिया, अब वेरिएबल स्पीड पर दिया, यही फ़ायदा हो जाता है टाइप वाइज और लेवल वाइज कंटेंट का आपका। ठीक है, तो साठ से आपका साठ खत्म, एस से आपका एस खत्म। ठीक है, ये पाँच है, ध्यान रखना मित्रों, पाँच है। दो से काटोगे तो तीन बार में ख़त्म, पाँच से काटोगे तो कितनी बार में, चार बार में। तो ये हो जाएगा चार एस माइनस कितना हो जाएगा चौबीस, क्योंकि चार से गुना कर रहे हो, और ये तुम्हारा तीन से सीधा गुना हो जाएगा और हो जाएगा तीन एस माइनस छः मेरे भाई। कितना हो जाएगा, तीन एस माइनस छः हो जाएगा। आ जाओ, अब अगर यहाँ बात करो तो कुल मिलाकर जरा देखना तो क्या बोलोगे, तो बोलोगे चार एस में से एस चला गया तो एस आ जाएगा, और चौबीस में से छः लगा जाएगा तो अठारह आ जाएगा, यानी स्पीड कितना हो जाएगा अठारह किलोमीटर प्रति घंटा। ऐसे सवालों में ज़रूरी नहीं है कि आपसे स्पीड ही पूछा जाए, कई बार आपसे डिस्टेंस भी पूछ लिया जाता है। तो अगर इस स्पीड की वैल्यू को इसमें इस इक्वेशन नंबर वन में रख दो या इसको इक्वेशन नंबर टू में रख दो तो मेरे भाई वो डिस्टेंस की वैल्यू दे देगा, ध्यान रखना। तो कई बार डिस्टेंस भी पूछा जाता है जनाब।
आ जाइए क्वेश्चन नंबर नौ पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं क्या कहा है। अनु एक निश्चित दूरी अपने एक नियत चाल से तय करती है, परंतु जब वह अपने चाल को 10 किलोमीटर प्रति घंटा कम करती है, मतलब फिक्स वैल्यू नहीं है, जब वह स्पीड को कम करेगी तो समय अवधि 40 मिनट बढ़ जाएगा या 40 घंटे बढ़ जाएगा। परंतु जब वह अपने मूल चाल में 15 किलोमीटर प्रति घंटे की वृद्धि करती है तो उसके द्वारा लिया गया समय मूल समय से 10 घंटे कम होता है। उसके द्वारा तय की गई दूरी ज्ञात करिए। और मैंने कहा ना कि <coughs> फिक्स रखो कि पेपर में डिस्टेंस भी पूछा जाता है, तो इस वाले क्वेश्चन में तुमसे डिस्टेंस ही पूछ लिया गया, स्पीड का कोई जिक्र ही नहीं है मेरे भाई। इस वाले क्वेश्चन में सीधा कहा कि भैया डिस्टेंस बता दीजिए कितना होगा। तो अनु जो है कोई डिस्टेंस को ट्रैवल करती है अपने स्पीड से, जब वह अपने स्पीड को 10 किलोमीटर कम करेगी तो यहाँ पर समय 40 मिनट या 40 घंटे बढ़ जाएगा। इक्वेशन लगाते हैं, देखिए दो केस है हमारा, तो कितना इक्वेशन बनेगा, दो इक्वेशन बनेगा। तो पहले बोलेंगे मान लीजिए कि अनु पहले एस के रफ्तार से जाती थी, कितने के रफ्तार से जाती थी, तो अनु पहले यहाँ पर एस के रफ्तार से जाती थी और अब उसने अपने रफ्तार में 10 की कमी कर दी है। यहाँ पर डिफरेंस ऑफ टाइम कितना हो जाएगा, 10। तो उसने जो है यहाँ पर क्या लगा, then the time duration for journey increases by 40, यानी अपना टाइम ड्यूरेशन का अंतर 40 का आया। अब केस नंबर टू, यदि वह अपने रफ्तार को 15 किलोमीटर बढ़ा दे, ठीक है, यदि वह अपने रफ्तार को कितना बढ़ा दे, तो अपने रफ्तार को यहाँ जो है दस घंटा सॉरी पंद्रह किलोमीटर बढ़ा दे, यानी एस इंटू एस प्लस पंद्रह डिवाइडेड बाई पंद्रह, तो समय हमारा कितना लग रहा है, तो समय हमारा दस घंटे लग रहा है। ये घंटा है इसीलिए साठ से भाग नहीं किया है, ठीक है। जब मिनट होता है तो उसे घंटे में बदलने के लिए साठ से भाग करते हैं भाई। आ जाओ चलो, तो तुम्हारा एस से ये देखो ये डिस्टेंस है, याद रखना, तो एस से तो तुम्हारा पहले ही एस खत्म हो चुका है, इसे अगर काटोगे तो तुम्हारा पहले ही चला गया है। पाँच से काटोगे तो दो बार में, पाँच से काटोगे तीन बार में, दो से मेरे भाई दो बार में, तीन इंटू दो छः, छः इंटू दस तुम्हारा सिक्स एक्स माइनस यहाँ सिक्सटी बराबर हो जाएगा एस प्लस पंद्रह के। अगर देखोगे यहाँ पर तो मेरे भाई सिक्स एक्स में से एस चला गया तो फाइव एस हो जाएगा, बराबर हो जाएगा पिचहत्तर के। पाँच से काटोगे तो पंद्रह बार में, यानी एस की वैल्यू तुम्हारा पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा। एस की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा। क्या क्वेश्चन में स्पीड पूछा गया है? नहीं, बोला गया find the distance covered by her, वो डिस्टेंस पूछा गया। तो अगर डिस्टेंस पूछा गया तो कैसे कैलकुलेट करोगे, एस की वैल्यू तुम्हारी पंद्रह है, ठीक है, और पंद्रह में से दस घटा दो तो कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। इंटू कितना है मेरे भाई, तो चालीस है, और डिवाइडेड बाई यहाँ पर कितना है, पंद्रह में से पाँच गया दस हो जाएगा ये, तो पाँच चौके बीस और बीस इंटू पंद्रह कितना हो जाएगा, तीन सौ किलोमीटर। करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जो होगा बिल्कुल हमारा सही उत्तर होगा।
चलो, पिछली बार का मेंस का क्वेश्चन औसत के यहाँ पर जो है कंसेप्ट पर देखो, ज़बरदस्त, भयंकर, प्यारा क्वेश्चन। स्थान ए और बी के बीच की दूरी का स्थान बी और सी के बीच की दूरी के साथ अनुपात तीन और पाँच का है। एक व्यक्ति ए से बी तक एक्स किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाता है और बी से सी 50 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से यात्रा तय करता है। पूरी यात्रा के दौरान औसत चाल 40 है, तो हमारा x माइनस दस और x प्लस वन का मान क्या होगा? Very very beautiful question. Very very बोलने में मजा आता है, वेरी वेरी में मजा नहीं आता। समझ में आ गया बात? ठीक है, आ जाओ। तो क्या कहा गया, the ratio of distance between two places A to B and between B to C is हमारा थ्री रेशियो फाइव। मान लेते हैं यहाँ पर कुछ इस प्रकार से कहा गया, ये हमारा ए हो गया, ये हमारा बी हो गया और ये हमारा सी हो गया। ए से बी और बी से सी, यानी ये रेशियो हमारा है तीन और पाँच। कभी भी तीन और पाँच को तीन और पाँच ना समझे, आप उसे तीन सौ और पाँच सौ समझ लेंगे, ज़्यादा बढ़िया है। ठीक है, तो यहाँ पर हमने क्या कहा, हमने यहाँ पर कहा इसे तीन सौ और इसे पाँच सौ समझ लिया जाए, ज़्यादा बढ़िया है। <laughs> तो ए और बी और बी और सी के बीच में जो डिस्टेंस का रेशियो दिया है ना, तीन और पाँच का है यहाँ पे, यानी 300 किलोमीटर और 500 किलोमीटर हम मान सकते हैं। तीन पाँच को कभी तीन पाँच ना माने, तीन सौ पाँच सौ मान लिया करो। फिर उसके बाद यहाँ पर कहा है कि a man travel from A to B at a speed of x, यानी यहाँ से यहाँ एक्स की रफ्तार से कोई जा रहा है और बी से सी में हमारा पचास के रफ्तार से जा रहा है और पूरी यात्रा में जो है वो चालीस के रफ्तार से जा रहा है। तो बताओ यहाँ पर जो है वैल्यू कितना होगा यहाँ पर। ठीक है, तो अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले औसतन चाल का मतलब यहाँ पर क्या होता है, एवरेज स्पीड का मतलब यहाँ क्या होता है। तो बोलोगे सर एवरेज स्पीड का मतलब हो जाता है टोटल डिस्टेंस अपॉन कितना, टोटल टाइम। एवरेज स्पीड हमारा कितना दिया गया है, तो 40 दिया गया है। ठीक है, टोटल डिस्टेंस की बात करते हैं सर, टोटल डिस्टेंस की बात करेंगे 300 और 500 या 30-50 भी ले लोगे ना तब भी कुछ नहीं बिगड़ेगा। मैं बोल रहा हूँ 30-50 ले लो, छोड़ो 300-500 में क्या रखा है, मान लेते हैं ये 300 है और ये तुम्हारा कितना है 50 है। लो खुश रहो, जा सिमरन जा, जी ले अपनी ज़िंदगी, बस समझ गए। तो यहाँ पर जो है 30 किलोमीटर 50 किलोमीटर ले लो भाई, तीन पाँच को तीन सौ पाँच सौ ले लो, तीस पचास ले लो, कैसे भी ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ता यहाँ पे। तो टोटल डिस्टेंस कितना हो जाएगा, तीस जमा पचास यानी अस्सी हो जाएगा। और टाइम की बात करते हैं तो टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है ना भैया, तो टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन स्पीड, यानी यहाँ पर टाइम इतना लगा था और यहाँ पर पचास बटे पचास यानी यहाँ पर टाइम इतना लगा है। ठीक है, अब ये देखो चालीस तुम्हारा इसको कितनी बार में लपेटेगा, दो बार में। ये पूरा को उठा के इधर लेके जाओ तो क्या बोलोगे, तीस बट्टे एक्स प्लस वन बराबर हो जाएगा तुम्हारे किसके, दो के। उठा सकते हो कि नहीं उठा सकते हो, बोलो। तो बोलोगे हाँ सर। यहाँ पर क्या हो जाएगा, तीस बटे एक्स बराबर हो जाएगा तुम्हारे किसके, दो माइनस एक, एक के। एक्स की वैल्यू उठा लो, एक्स का मान कितना आ जाएगा तीस। हालांकि फिर भी बोलूँगा, बोलता आया हूँ और हमेशा बोलता रहूँगा, एक्स की कोई वैल्यू नहीं होती है।
ठीक है, कोई दिक्कत की बात है यहाँ पे, x की कोई वैल्यू नहीं होती है। अब क्वेश्चन में क्या बोला, x minus ten x plus one value कितनी है बताओ। X minus ten और x plus one की वैल्यू हमारा कितना है ये बताया गया है, तो बताना x की वैल्यू तीस, तीस में से दस गया तो हो जाएगा बीस, और तुम्हारा तीस में एक जोड़ दो हो जाएगा इकतीस, बीस इकतीस ऑप्शन नंबर ए। तो पहले एक स्पेशल कंसेप्ट हम आपको पढ़ा रहे हैं और उस कंसेप्ट का नाम हमारा क्या है, तो उस कंसेप्ट का नाम हमारा मुन्नी कंसेप्ट है। मुन्नी कंसेप्ट हमारा क्या कहता है, तो मुन्नी कंसेप्ट में हमसे ये कहा जाता है समझना कि जैसे मानो ये दो पॉइंट है हमारा, एक हो गया हमारा ए और दूसरा हो गया हमारा बी। कोई व्यक्ति ए से हमारा चलना शुरू करता है और कोई व्यक्ति हमारा बी से चलना शुरू करता है, ठीक है। और उसके बाद होता क्या है, ए से कोई चल रहा है और कोई बी से चल रहा है, और मिलने के बाद यहाँ पर मिलने के बाद क्या होता है, मिलने के बाद इसे यहाँ से यहाँ जाने में कितना समय लग रहा है टी वन, और इसे यहाँ से यहाँ जाने में कितना समय लग रहा है टी टू। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पर एक प्यारा बच्चा जो है अपना फ़ोन किया महिला मित्र को और बोला कि चलो मैं तुमसे मिलने आ रहा हूँ, ठीक है, तैयार है ना, ठीक है। तो ये मेरे भाई अपने घर से निकला और ये अपने घर से निकली मोहतरमा, ये अपने घर से एस वन के स्पीड से निकल रहा है। मैं पूरा केस आपको समझाता हूँ, बहुत ही ज़बरदस्त केस है, मज़ा आ जाएगा आपको पढ़ के। तो जैसे मान लीजिए आप लोगों ने अपने महिला मित्र को फ़ोन किया और आपने कहा देखो मैं घर से निकल रहा हूँ, तुम भी निकल जाओ, बीच रास्ते में रेस्टोरेंट पड़ता है, वहीं पर चाय नाश्ता पानी करेंगे और डिसाइड करेंगे कि आगे भविष्य में क्या करना है। तो यहाँ से आप निकले कितने की रफ्तार से, एस वन की रफ्तार से, यहाँ से वो निकले कितने की रफ्तार से, एस टू की रफ्तार से। मानो दोनों अपने घर से फिक्स टाइम पर निकले होंगे पाँच बजे, हो सकता है रास्ते में कहीं साढ़े पाँच में मिल जाओ, छः बजे मिल जाओ, सात बजे मिल जाओ, कभी मिल जाओ, लेकिन एक फिक्स टाइम के बाद मिलोगे कि आपको जितना समय यहाँ लगेगा उतना ही समय इन्हें भी लगेगा यहाँ पहुँचने में टी टाइम के बाद। मिलने के बाद चाय नाश्ते पानी पे यह डिसीजन हुआ कि भैया रिश्ते की बात करनी है। अब रिश्ते की बात करनी है तो कौन करेगा, ये अपने घर पे कर नहीं सकती, आप अपने घर पे कर नहीं सकते हो। तो डेयरिंग दिखा के आप लोगों ने उचित समझा, मैंने कहा मैं तेरे घर जाऊंगा बात करने, तू मेरे घर जा रिश्ते की बात करने, ठीक है। तो ये भाई साहब अपने एस वन के रफ्तार से चल पड़े। अब यहाँ से इनके घर जाने में इन्हें टी वन टाइम लग गया और ये मैडम को एस टू से यहाँ इनके घर जाने में कितना टाइम लग गया, टी टू टाइम लग गया। अब कुल मिलाकर यहाँ से तीन क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन क्या पूछा जाता है कि मिलने का जो मीटिंग टाइम है वो हमारा कितना है। तो मीटिंग टाइम की अगर हम बात करें तो मीटिंग टाइम जो हो जाएगा वो हमारा हो जाएगा T one into T two. यानी पहली बार जब वो दोनों मिले थे, ठीक है, जहाँ पर भी रेस्टोरेंट में और कहीं पर भी, ठीक है, तो पहली बार जब वो मिले थे तो मिलने का टाइम कितना था, T one into T two. फिर उसके बाद यहाँ पर कहता है दूसरा क्वेश्चन, दूसरा जो होता है रिलेशन वो हमारा ऐसा होता है कि इनके स्पीड का जो रेशियो होता है ना वो बराबर होता है इनवर्स ऑफ टाइम के रेशियो के, और ये टाइम का रूट लगा देना, ठीक है। और तीसरा क्वेश्चन जो होता है मेरे भाई, वो हमारा हो जाता है DISTANCE के बारे में। और DISTANCE हमारा क्या हो जाता है, तो DISTANCE हमारा हो जाता है एस वन टी वन और जमा हो जाता है एस टू टी टू मेरे भाई। ये दो बातों का ध्यान रखो। तो कुल मिलाकर इस कंसेप्ट से तीन सवाल पूछे जाते हैं। पहला हमारा हो गया टाइम की वैल्यू ये, दूसरा हमारा हो गया स्पीड और तीसरा हमारा हो गया DISTANCE यहाँ पे। <clears throat> ठीक है, तीनों के ऊपर बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन पूछा जाता है। अब देखते हैं यहाँ पर सबसे पहले, जैसे सेम तरीके से हुआ कि श्याम ए से बी की ओर चलना शुरू करता है। अगर आप देखोगे यहाँ पर तो ये हमारा ए हो जाएगा और ये हमारा बी हो जाएगा। श्याम हमारा ए से बी की ओर चलना शुरू करता है और उसके बाद यहाँ पर कहा गया है राधा बी से ए की ओर चलना शुरू करती है। दोनों सुबह दस बजे चलना शुरू करते हैं और पॉइंट नंबर सी पर मिलते हैं। किस पॉइंट पर मिलते हैं? तो सी पर मिलते हैं। मिलने के बाद वे दोनों क्रमशः चौबीस और चौवन मिनट में गंतव्य स्थान पर पहुंच जाते हैं। जैसे मानो यहाँ से इसे पहुंचने में कितना मिनट लगता है, चौबीस मिनट, और यहाँ से इसे मिलने में पहुंचने में लगता है चौवन मिनट, और ये दोनों के दोनों अपने गंतव्य स्थान पर पहुंच जा रहे हैं। सी पर मिलने का समय ज्ञात करिए कि जब ये लोग मिले थे सी पर तो समय क्या होगा। पहली बात, श्याम कितने गिरफ्तार से चल रहा है, तो यहाँ बोलोगे सर देखो श्याम ने ए से बी की ओर दस बजे चलना शुरू किया और ठीक है, मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि ये हमारा टी वन है और ये हमारा क्या हो गया, टी टू हो गया। तो जो मीटिंग टाइम होता है वो मीटिंग टाइम क्या होता है, तो मीटिंग टाइम बराबर root under T one into हमारा कितना हो जाएगा, टी टू हो जाएगा। अगर हम यहाँ देखते हैं तो इसे हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आप यहाँ देखो तो बोलोगे सर चौबीस नहीं है, ये छः इंटू चार है, और ये चौवन नहीं है, ये नौ इंटू छः है। अगर आप देखोगे छः कितनी बार आया, दो बार, तो एक बार उठाओ, चार का रूट दो हो जाएगा, नौ का रूट तीन हो जाएगा। कुल मिलाकर कितना मिनट, छत्तीस मिनट। कुल मिलाकर कितना मिनट मेरे भाई, छत्तीस मिनट। यानी वो लोग अपने घर से दस बजे निकले थे, ये लोग अपने घर से दस बजे निकले थे और कितने बजे ये मिल जाएंगे, तो ये दस छत्तीस पर मिल जाएंगे। ऑप्शन नंबर जो बी है वो हमारा करेक्ट आंसर है। क्लियर हो गया? चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात। इसी तरीके से ये आपके CGL का क्वेश्चन है, बारह अप्रैल दो हज़ार बाईस में पूछा गया। ये भी सेम क्वेश्चन है। देखिए कहा गया ए और बी ने क्रमशः एक्स और वाई और वाई और एक्स के लिए अपनी यात्रा शुरू की। एक दूसरे को पार करने के बाद ए और बी ने अपनी यात्रा के शेष भाग को क्रमशः इतने घंटे में और इतने घंटे में पूरा कर लिया। यदि ए की चाल बत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा है तो बी की चाल ज्ञात करिए कि बी की चाल हमारी कितनी होगी, क्या होगी। तो सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं, एक हमारा पॉइंट हो गया एक्स और दूसरा पॉइंट हमारा हो गया वाई। ए और बी अपनी यात्रा को एक्स और वाई से शुरू करते हैं, ठीक है। समझिए ये एक्स से वाई की तरफ चलता है और ये वाई से एक्स की तरफ चलता है, ठीक है। उसके बाद क्या होता है कि जब ये दोनों चलना शुरू करते हैं तो बीच में ये लोग कहीं पर मिलेंगे और मिलने के बाद क्रॉस करने के बाद इसे हमारा कितना समय लगता है, तो after crossing each other A and B completed remaining part of the journey, बचे हुए पार्ट को ये लोग कितने में ख़त्म कर रहे हैं, तो आठ चौके अड़तालीस एक उनचास बटे आठ घंटे, यानी यहाँ पर हो जाएगा forty nine by eight hour में। और दूसरा वाला व्यक्ति कितने देर में ख़त्म कर रहा है, तो दूसरा वाला व्यक्ति आठ घंटे में ख़त्म कर रहा है।
ए की रफ्तार दी गई है, बी की रफ्तार पूछी है। आपको ये सब लिखने की आवश्यकता नहीं है, ये डायग्राम बनाने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। यहाँ पर कि हाँ ऐसा क्या हो रहा है, कितना हो रहा है, क्या हो रहा है, बहुत ही सरल भाषा में आप यहाँ पर लिख सकते हैं। और वो क्या है, आप बोलेंगे सर देखो जब भी दो लोग एक दूसरे की तरफ चलते हैं, बीच में चाय नाश्ता पानी करते हैं और उसके बाद एक दूसरे की घर की तरफ चल देते हैं रिश्ते के लिए, तो उस केस में हम यहाँ पर सीधा वो जो फॉर्मूला आपने दिया ना हम उसे अप्लाई करेंगे, स्पीड ऑफ ए और स्पीड ऑफ बी का जो है वो रिलेशन लगाएंगे। तो स्पीड ऑफ ए और स्पीड ऑफ बी का रिलेशन हमारा क्या होता है, तो speed of A divided by speed of B बराबर हो जाएगा हमारे time of B divided by कितना, टाइम ऑफ ए हो जाएगा, हो जाएगा। चलो ए की रफ्तार हमारी कितनी है, तो ए की रफ्तार हमारी बत्तीस है और बी की रफ्तार हमारी कितनी है, तो बी हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर पहले कहा गया एक्स से, अब देखो टाइम का सबसे बड़ा लफड़ा होता है, बहुत लोग यहाँ पर ये रहते हैं कि यार टाइम का रिलेशन कैसे क्रैक करें हम यहाँ पर। तो इस बात को आपको समझना होगा <clears throat> कि जिसका जिक्र पहले होगा, ठीक है, तो भाई पहले वही उसी का टाइम आएगा। जैसे एक्स का जिक्र अगर पहले हुआ है तो पहला वाला टाइम एक्स के लिए है और जिसका बाद में जिक्र हुआ है वो बाद वाले के लिए है। तो ए और बी ने क्रमशः एक्स और वाई से अपनी यात्रा शुरू की है। एक दूसरे को पार करने के बाद ए और बी जो है, यानी ए को इतना घंटा लगता है और हमारे बी को इतना घंटा लगता है। ये ए का समय है और ये बी का समय है। तो अगर मुझे समय की बात करनी है तो ए का समय आठ छः अड़तालीस एक उनचास बटे आठ, उनचास और बट्टे में आठ बट्टे में आठ कहाँ चला जाएगा, तो ऊपर। और बी का समय हमारा कितना हो जाएगा, तो बी का समय हमारा आठ घंटे हो जाएगा, ठीक है। यानी ए की रफ्तार यहाँ है तो ए का समय यहाँ होगा, बी की रफ्तार यहाँ है तो बी का समय यहाँ पर होगा। दोस्तों आ जाइए, तो बत्तीस बट्टे में क्या हो जाएगा, बी की रफ्तार बराबर चौंसठ का रूट करोगे तो आठ आएगा और उनचास का करोगे तो सात आएगा। अब प्रैक्टिकली देखो तो यहाँ ये आठ का चार गुना है, अगर ये आठ का चार गुना है तो सात का चार गुना कितना होगा, अट्ठाईस होगा। ऑप्शन नंबर जो बी आएगा वो हमारा क्या आ जाएगा, करेक्ट आंसर आएगा। आ जाओ यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन कहा गया एक ही समय पर सुमन एक्स से वाई के लिए चलती है और रेखा वाई से एक्स के लिए चलती है। रास्ते में मिलने के बाद सुमन और रेखा वाई से एक्स पर क्रमशः तीन घंटा और बारह घंटा, ठीक है, तीन घंटा बारह मिनट और एक घंटा अड़तालीस मिनट में पहुंचती हैं। यदि रेखा की चाल नौ किलोमीटर प्रति घंटा है तो सुमन की चाल कितनी होगी। कितना प्यारा क्वेश्चन है बताओ। सेम कंसेप्ट है, दो लोग चल रहे हैं, ठीक है, एक हमारा रेखा भी है एक हमारा सुमन भी है, दोनों के दोनों मिलते हैं और मिलने के बाद उसके बाद यहाँ पर जो है एक दूसरे की घर की तरफ चल देते हैं। तो जब भी ऐसा कंसेप्ट आएगा क्या लगाना है, मुन्नी कंसेप्ट लगाना है, याद रखना है यहाँ पर, ठीक है। तो उसके बाद हम क्या बोलेंगे, स्पीड ऑफ रेखा और स्पीड ऑफ सुमन यहाँ पे बराबर हो जाएगा किसके, तो बराबर हो जाएगा यहाँ पर root under time of Suman और टाइम ऑफ रेखा के। बहुत ही क्लियर मैसेज है भाई।
तो यहाँ पर क्या कहा गया, आफ्टर मीटिंग देखो सुमन एंड रेखा, तो रेखा की स्पीड कितनी दी है बच्चों, तो रेखा की स्पीड जो है वो आप देखेंगे तो रेखा की स्पीड नौ है। सुमन के स्पीड के बारे में कोई चर्चा नहीं है भाई, तो सुमन की स्पीड को अपन क्या मान सकते हैं, एक्स मान सकते हैं। अब बात आता है समय का, तो समय अगर हम यहाँ देखेंगे तो पहले जिक्र क्वेश्चन में किसका हुआ था, तो पहले यहाँ पर हुआ था सुमन का और फिर उसके बाद हुआ था रेखा का। तो जो पहला समय है वो सुमन का है और जो बाद वाला समय है वो रेखा का है। पढ़ भी सकते हैं, after meeting on the way Suman and Rekha reach in इतना, यानी पहले सुमन इतने मिनट और रेखा हमारा इतना मिनट। कई लोग कोशिश क्या करते हैं यहाँ पर कि इसको हम थोड़ा सा आवर वावर में बदल दें, ये मूर्खता है। मिनट में कन्वर्ट कर लो ज़्यादा आसान हो जाएगा, आवर में क्यों बदल रहे हो। तो यहाँ देखो तो 180 मिनट और 12 मिनट कितना हो गया, 192 मिनट, यानी सुमय को, सुमन को जो समय लगेगा वो कितना लगेगा, तो एक सौ बानवे लगने वाला है, और रेखा को जो समय लगेगा वो हमारा 108 मिनट लग जाएगा भाई। ठीक है, कोई दिक्कत की बात है यहाँ पे, कोई परेशानी की बात है। तो यहाँ पर रेखा का समय, रेखा की स्पीड तो रेखा का समय, सुमन की स्पीड तो सुमन का समय। अगर आप यहाँ काटेंगे तो चार से काटेंगे तो कितना हो जाएगा, आप यहाँ पर अगर देखते हैं <clears throat> चार से काटोगे या बारह से, बारह से काट लो, बारह का तुम्हारा एक गुना बारह हो गया और बारह छक बहत्तर, और बारह से काटोगे तो तुम्हारा नौ बार में। अगर हम यहाँ देखते हैं तो बोलेंगे सर नाइन अपॉन एक्स बराबर हो जाएगा किसके, सोलह का रूट चार और यहाँ नौ का रूट तीन। ठीक है, फर्दर अगर हम यहाँ देखेंगे तो नौ इंटू तीन सत्ताईस और बट्टे में चार, ये आपकी एक्स की स्पीड आ जाएगी। सत्ताईस को चार से भाग करोगे तो चार छक चौबीस और यहाँ पर पॉइंट सेवन फाइव, ये हमारा एक्स का मान हो जाएगा। हालांकि यहाँ पर इतना नहीं जाना है, नॉर्मल फ्रैक्शन तो चार का छः गुना छः सही तीन बटे चार, ऑप्शन नंबर डी जो है वो हमारा क्या है, करेक्ट आंसर है। तो जब भी दो लोग एक दूसरे की तरफ चलते हैं और एक दूसरे से मिलते हैं और उसके बाद अपने अपने रास्ते में वो निकल जाते हैं, सीधा हमें यहाँ पर ये फॉर्मूला लगाना होता है और हमारा आंसर आ जाता है। पड़ेगी। आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एमटीएस का एक और क्वेश्चन है, पूछा गया ए और बी एक ही समय पर बिंदु एम से एन की ओर चलना शुरू करते हैं और ठीक है बी एन पर पहुंचता है और तुरंत वापस एम की ओर चलना शुरू कर देता है। वह बिंदु ओ जो कि एम और एन के बीच है वहां पर मिलता है और फिर जो है एम और एन के बीच की दूरी 245 किलोमीटर है। यदि ए और बी का चाल क्रमशः 26 किलोमीटर प्रति घंटा है और 65 किलोमीटर प्रति घंटा है तो ओ और एन के बीच की दूरी क्या होगी। आपको लग रहा होगा कि ये क्वेश्चन जो है एमटीएस का है तो आसान होगा, बट आप देख पा रहे हो यहाँ पर कि इसका लेवल क्या है और कैसे है। ठीक है, समझ रहे हो बात को, यहाँ पर <clears throat> क्लियर है ये बात यहाँ पे। तो ये जो सवाल है ना, ये सवाल बहुत ही खतरनाक सवाल है, एमटीएस का बढ़िया लेवल का क्वेश्चन है यहाँ पर।
ठीक है, अब देखते चलो यहाँ पे ऐसा क्वेश्चन आता है, ऐसा क्वेश्चन कई बार जो है पूछा जाता है कि जैसे मानो ये हमारा ए हो गया और ये हमारा बी हो गया, यहाँ से दो लोग हैं, एक पर्सन ये हो गया, एक पर्सन ये हो गया, दोनों के दोनों चलना शुरू कर रहे हैं। बट अक्सर होता क्या है यहाँ पर, अगर मैं बात करूँ तो दोनों में रेस लगी है यहाँ पर, और एक भाग रहा है, दूसरा ये भी भाग रहा है। एक आराम आराम से आराम आराम से पढ़ रहा है और दूसरा और ख़तरनाक तरीके से पढ़ रहा है। ये पढ़ते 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 जब वापस आता है तो ये देख रहा है अच्छा भाई तू पढ़ ही रहा है। यानी कहने का मतलब क्या हो गया, जिसकी रफ्तार धीरे होगी वो धीरे चलेगा और जिसकी रफ्तार ज़्यादा होगी वो ज़्यादा चलेगा। पता चला एक घंटे में ये बंदा यहाँ से पहुँचा यहाँ तक और दूसरा बंदा जाकर और फिर वापस आने लगा और तब बीच रास्ते में मिलता है और बोलता अच्छा अभी तुम यहीं पर हो, बहुत अच्छी बात है, यहीं पर हो अभी। यानी कहने का मतलब क्या हो गया, टाइम कांस्टेंट है, टाइम कांस्टेंट है तो जिस रेशियो में इन दोनों का स्पीड होगा उसी रेशियो में ये डिस्टेंस भी ट्रैवल करेंगे। अगर मानो इसका स्पीड इसका दोगुना आ गया ना, तो इसके डिस्टेंस का डबल ये वाला डिस्टेंस ट्रैवल करने वाला है। ठीक है, इस बात का हमें क्या करना है, ध्यान रखना है यहाँ पे। तो वैसा ही कंसेप्ट हम यहाँ लगाते हैं, सेम क्वेश्चन हमसे कहा गया। ए और बी जो है पॉइंट एम को, जैसे मानो हमारा क्या है तो ये हमारा पॉइंट एम हो गया और यहाँ से क्या हो गया तो ए और बी जो है हमारे पॉइंट एम को छोड़ देते हैं। तो A and B leave from point at at same time toward point N. कहाँ तक तो भाई पॉइंट नंबर एन तक। किस पॉइंट तक यहाँ पे, तो पॉइंट नंबर एन तक। ठीक है, और फिर कहा है कि A and B leave from point M at same time toward point N, B reaches N, B जो है यहाँ एन पहुँचता है और उसके बाद B reaches N and start toward M instantly, और यहाँ पर एम की तरफ बढ़ना शुरू कर देता है। यानी बी वाला पर्सन का रफ्तार ज़्यादा है, बी यहाँ से निकला, यहाँ पहुँचा और पहुँचने के बाद वापस यहाँ पर कहीं पर पहुँच गया है। उसके बाद यहाँ कहा गया he meet A at point O, यानी यहाँ पर जो है वो ए को मिलता है, इस बीच में ओ नाम का पॉइंट है और यहीं पर वो किससे मिलता है, ए को मिलता है। ठीक है, he meets A at point O between M and N, the distance between M and N is 245 kilometre. ये पूरी की पूरी दूरी हमारी कितनी है, तो ये पूरी की पूरी दूरी जो, आ जाओ भाई, तो यहाँ पर कहा है कि देखो बी यहाँ से चल रहा है और चलते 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 यहाँ पर पहुँचा, तब तक पता चलता है ए भैया हमारे यहाँ से यहाँ पहुँचे हैं, यानी ए ये दूरी ट्रैवल किया और बी पूरा का पूरा दूरी ट्रैवल किया और ये लोग मिले कहाँ पर, तो ये लोग हमारे ओ के पॉइंट पर मिले हुए हैं। कहा गया है एम और एन के बीच की दूरी 245 है। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो ये पूरी की पूरी दूरी हमारी कितनी है, तो 245 है। कहा गया ए और बी का जो स्पीड का रफ्तार है ना वो 26 और 65 का है। ए हमारा कितने की रफ्तार से जा रहा है, तो ए हमारा 26 की रफ्तार से जा रहा है और बी की रफ्तार देखो कितनी खतरनाक है, जस्ट पैंसठ, बहुत तेजी से भागेगा यहाँ पर ये। तो कहा गया ओ और एन के बीच की दूरी हमारी कितनी है ये बताओ पहले।
ठीक है। <clears throat> अब ओ और एन के बीच की दूरी बतानी है। मैंने आपसे यहाँ पर यह बात कहा कि देखो जब भी यहाँ पर दो लोग चल रहे हैं, जैसे मानो ये बंदा यहाँ से यहाँ चल रहा है और यहाँ से यहाँ चल रहा है, तो जिस अनुपात में इनकी स्पीड होती है उसी अनुपात में इनका डिस्टेंस भी होता है। ठीक है, यानी अगर हम बात करें तो जो रेशियो इनके स्पीड का होगा वही रेशियो उनका क्या होगा, डिस्टेंस का भी होगा। अगर हम स्पीड का रेशियो देखते हैं तो ये जनाब 26 के हैं और ये जनाब पैंसठ के हैं। तेरह से अगर आप काटेंगे तो दो भाग में और तेरह से आप काटेंगे तो पाँच भाग में। यानी अगर हम असल में बात करें तो जैसे इस व्यक्ति ने जो डिस्टेंस ट्रैवल किया है वो आप ऐसे मान लो कि सर तेरह से दो भाग में और पाँच भाग में, यानी इसने ट्रैवल किया तो कितना किया, दो यूनिट। और इसने जो पूरा यहाँ से लेकर यहाँ तक जो ट्रैवल किया वो कितना किया, पाँच यूनिट ट्रैवल किया है। बड़े ध्यान से समझना, पाँच यूनिट ट्रैवल किया है। ठीक है, क्या हो गया भाई, तो <clears throat> पाँच यूनिट ट्रैवल किया है। अब उस पाँच यूनिट की अगर हम बात करते हैं ना, समझो पहले वाले ने दो यूनिट, जैसे मानो दो किलोमीटर, तो ये दो किलोमीटर यहाँ है और यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा का पूरा पाँच किलोमीटर है। तो उस पाँच किलोमीटर का डिवीजन ऐसे होगा कि पाँच किलोमीटर में जैसे मानो ये तुम्हारा दो हो गया, ये तुम्हारा जाने का एक्स हो गया और आने का एक्स हो गया। तो एकदम बेसिक से बताएं तो बोलोगे सर दो किलोमीटर ये, फिर उसके बाद यहाँ पर एक्स जाने के और फिर एक्स आने के बराबर है हमारे पाँच के, तो टू एक्स की वैल्यू हमारी हो गई थ्री, तो एक्स का मान हमारा हो जाएगा डेढ़। बाकी मैं ऐसे भी आप लोगों को समझा सकता हूँ कि ये पूरी की पूरी दूरी आपकी पाँच किलोमीटर की है या पाँच यूनिट की है, उसमें अगर ये दो यूनिट है तो ये दूरी हो गया तीन यूनिट। तीन यूनिट में डेढ़ यूनिट जाने में और डेढ़ यूनिट आने में, यहाँ जो भी बच जाता है उसका आधा कर दो भाई, क्योंकि आधा जाना है और आधा आना है। तो इसीलिए मैंने सबसे पहले क्या कहा, मैंने सबसे पहले कहा आप इनके स्पीड का रेशियो देखो। तो आपने कहा सर देखो अगर आप तेरह से काटोगे तो दो भाग में कटेगा, तेरह से काटोगे पाँच भाग में, यानी ये दो भाग जाएगा और ये पूरा पाँच भाग जाएगा। इस पाँच में अगर हम यहाँ बात करते हैं भाई, तरीके से अगर हम बात करें तो पाँच में ये हमारा दो हो जाएगा और ये हमारा तीन हो जाएगा। तीन का मतलब ये डेढ़ यूनिट और ये हमारा कितना हो जाएगा, डेढ़ यूनिट। ये जो असल में दो सौ पैंतालीस दिया है ना, ये जो दो सौ पैंतालीस है, ये पूरा का पूरा दो सौ पैंतालीस कितने का भाग है, तो m से लेकर n तक की दूरी है, यानी टू प्लस वन पॉइंट फाइव यानी थ्री पॉइंट फाइव का मान है। कितने की वैल्यू है, तो थ्री पॉइंट फाइव का मान है। और हमसे किसका मान पूछा गया है, ओ और एन का, यानी ओ से लेकर एन तक कितना हो गया, तो वन पॉइंट फाइव। तो हमें आंसर भी कितने का बताना है, तो वन पॉइंट फाइव का यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो असल में सारा का सारा खेल जो था, ठीक है, सारा का सारा खेल जो था वो हमारा यहाँ पर कंसेप्ट का था। जिसको कंसेप्ट पता है वो बहुत तरीके से खेल पाएगा यहाँ पे। इसलिए पाँच से काटा सात बार में, पाँच से काटा तीन बार में, सात से काट लिया तो सात का तीन गुना इक्कीस और पाँच बार में पैंतीस, पैंतीस का तीन गुना कितना हो जाएगा, एक सौ पाँच किलोमीटर। ये हमारा करेक्ट आंसर है, option number B for Baahubali. तो देख लीजिए एमटीएस का क्वेश्चन है। <laughs> ठीक है, बढ़िया लेवल का क्वेश्चन था, तरीके का क्वेश्चन था मेरे भाई, समझ रहे हैं।
<coughs> चलिए चलो आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला सवाल हम देखते हैं, अगला सवाल हमसे क्या कहा गया। अगला सवाल सेम तरीके से क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है भाई। <clears throat> क्या कहा गया वो देखो, एक रेलगाड़ी सुबह आठ बजे, तो ये क्लियर हुआ ना आप लोगों को, रिलेटिव स्पीड का एक छोटू क्वेश्चन था, बड़े तरीके से आपने बना दिया। एक रेलगाड़ी सुबह आठ बजे स्टेशन ए से निकलती है और दोपहर बारह बजे बी पर पहुंचती है। एक काम सुबह साढ़े आठ बजे बी से निकलता है। अच्छा एक और मतलब एक और रेलगाड़ी है, ठीक है, काम नहीं है कार है, यहाँ पर काम नहीं है, ये क्या है, कार है। एक कार सुबह साढ़े आठ बजे स्टेशन बी से निकलती है और स्टेशन ए पर उसी समय पहुंचती है जब रेलगाड़ी स्टेशन बी पर पहुंचती। वे दोनों एक दूसरे को किस समय पर मिले थे? बहुत ही ब्यूटीफुल क्वेश्चन। आप इस क्वेश्चन को जितने स्टार दोगे ना, ये इसके <clears throat> तारीफ में उतने कम पड़ जाते हैं। कारण हम बता रहे हैं, ये ऐसा क्वेश्चन है ना जहां पर ना आपको स्पीड दिया जाता है, जहां पर आपको ना डिस्टेंस दिया जाता है, और बस फालतू का आपका दिमाग खराब किया जाता है। कुछ भी नहीं दिया जाएगा आपको, कुछ भी नहीं दिया जाएगा, आप खुद यहाँ बैठकर निकालिए। अगर किसी को टाइम स्पीड डिस्टेंस में क्लैरिटी चाहिए तो मेरे भाई इस सवाल को लगाओ, तुम्हें बहुत मज़ा आएगा। क्वेश्चन में क्या कहता है, एक ट्रेन जो है स्टेशन ए को, यानी अगर हम बात करते हैं तो स्टेशन ए को कितने बजे छोड़ रहा है, तो आठ बजे यहाँ पर छोड़ रहा है, ठीक है। और उसके बाद बी को कित-, कितने बजे पहुंचता है, तो यहाँ जो है बी को कितने बजे पहुंचेगा, तो बारह बजे पहुंचेगा। दूसरा अगर हम बात करते हैं, a car leaves station B, यहाँ बी से वो कितने बजे छोड़ेगा, तो बी से हमारा साढ़े आठ बजे छोड़ेगा, और उसके बाद यहाँ पर जो है स्टेशन ए को सेम टाइम पर उतने ही बजे पहुंचेगा जितने बजे ये हमारा पहुंचा है। यानी कहने का मतलब ये आठ बजे चलता है तो बारह बजे पहुंचता है, और ये साढ़े आठ में चलता है तो बारह बजे पहुंचता है। यही बात कहा गया है कि a car leave station B at eight thirty M and reaches a destination A at same time when the train reaches B. यहाँ पे कितने बजे वो लोग बीच रास्ते में मिले होंगे, जैसे आठ बजे से ये चलना शुरू हुआ होगा, साढ़े आठ में ये चलना शुरू हुआ होगा, बीच में मिले होंगे और मिलने के बाद अपने अपने दिशा में चल गए। तो वो बीच में जो मिलने का समय था वो हमारा क्या था। मैंने कहा ना बहुत ब्यूटीफुल क्वेश्चन है, हजार बार पेपर में आता है और हजार बार आना भी चाहिए। अगर मैं एग्जामिनर होता तो हर शिफ्ट में ये क्वेश्चन को ज़रूर डालता। तो ऐसे सवालों को हम बनाते कैसे हैं वो समझो मेरे भाई। तो ये हमारा ए हो गया और ये हमारा कौन हो गया, बी हो गया। ये जनाब यहाँ से चलना शुरू करते हैं और यहाँ पहुँचते हैं, और इनके बारे में पूरी इनकी स्टोरी लिखी जाए तो सबसे पहले यहाँ पर जो है <clears throat> अ ट्रेन लीव, यहाँ से ट्रेन की अगर हम बात करते हैं तो ट्रेन मेरे भाई ऊपर चल रहा है। कितने बजे चला, तो आठ बजे एकदम तड़के सुबह में, और बारह बजे नून यहाँ बताना ज़रूरी है ताकि पता चले यहाँ बारह बजे पहुँचा है। दूसरी बात, यहाँ से कौन चल रहा है, कार, और वो कितने बजे चल रहा है, साढ़े आठ में। पूरा पिक्चर आप लोगों को बना के आपके माइंड में एकदम फिट कर दूंगा ये सवाल हुआ तो कैसे हुआ, ठीक है। अब हम ये टाइम निकालने के लिए हमें इस बात को समझना पड़ेगा। इस क्वेश्चन में टाइम के अलावा हमारे पास कुछ भी नहीं है। आप ऐसे समझो, टाइम के अलावा हमारे पास कुछ भी नहीं है, तो इसीलिए क्वेश्चन स्पेशल है तो कंसेप्ट भी स्पेशल लगाएंगे, और कंसेप्ट लगेगा इसमें टाइम एंड वर्क का।
ये गाड़ी आठ बजे निकलती है और बारह बजे पहुंचती है, तो इसे समय कितना लग गया? तो अगर बात करोगे तो इसे समय लग रहा है चार घंटा। कितना समय लग रहा है भाई मेरे? तो बोलोगे सर ये आठ बजे निकल के बारह बजे पहुंच रही है, यानी इसे लग रहा है चार घंटा। और ये जो गाड़ी है साढ़े आठ में निकल के बारह बजे पहुंचती है, यानी यहाँ पर बोलोगे तो इसे लगेगा साढ़े तीन घंटा। कितना घंटा लग रहा है? तो साढ़े तीन घंटा लग रहा है। समझ रहे हैं यहाँ पे? अब ये सवाल को हम जो है करेंगे तो कौन से कंसेप्ट से करेंगे? टाइम एंड वर्क के कंसेप्ट से। कैसे करेंगे वो देखो। पहले वाले को समय लगा है हमें चार घंटा और दूसरे वाले को समय लगा है यहाँ पर साढ़े तीन घंटा। ये हमारा ट्रेन है और ये हमारी कार है, ये इनका टाइम है। तो टाइम के हिसाब से हम एक डिस्टेंस मान लेते हैं, ठीक है। साढ़े तीन को आप ऐसा भी कह सकते हो सर सात बटे दो, कोई परेशानी की बात नहीं है। चार और सात का एलसीएम हमारा अट्ठाईस हो जाएगा। अगर आप काटोगे तो चार से सात बार में और ये काटोगे तो आठ बार में जाएगा, क्योंकि सात से चार बार में चार इंटू दो हमारा आठ है। एक एक बार रिवाइज करा देते हैं तरीके से, ताकि हमने क्या माना, ये जो दिया गया था ये हमें टाइम दिया गया था, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये हमारा क्या आ गया, तो हम इसको बोलेंगे ये हमारा स्पीड आ गया, ठीक है। और उसके बाद यहाँ ये क्या बोलेंगे, तो ये हमारा डिस्टेंस आ गया। समझना इस बात को। तो ये हमारा टाइम है, इस टाइम के अनुसार एक डिस्टेंस माना है और उसके आधार पर मेरा ये क्या आ गया, स्पीड आ गया है। अब इसके बाद यहाँ पर कैसे करेंगे बताओ जल्दी से। समझ गए मेरी बात को? अब इस क्वेश्चन में यहाँ पर कहा क्या गया है <clears throat> वो समझना, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन में देखो, कभी भी अगर दो लोगों का आपको मीटिंग टाइम निकालना हो आज के बाद कभी भी, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन ट्रेन में ज़्यादा आते हैं, एक ए से चल रहा है एक बी से चल रहा है, तो कभी भी अगर मान लीजिए कि यहाँ मीटिंग टाइम निकालना हो ना, तो मीटिंग टाइम निकालने के लिए उन लोगों को एक ही समय पर चलाना, अलग अलग चलाओगे कभी नहीं पता कर पाओगे, एक समय पर चलाओगे तो पता लगा पाओगे। यानी अगर ये आठ बजे चल रहा है और ये साढ़े आठ में चल रहा है तो ऐसा नहीं होना चाहिए, दोनों को एक ही टाइम पर चलाओ, या तो दोनों को आठ बजे चलाओ या दोनों को साढ़े आठ बजे चलाओ, ठीक है। और मित्रों कहते हैं सर मानो ऐसा लगता है कि माँ सरस्वती ने खुद की हाथ से आपको बनाया। अरे नहीं यार, कहाँ इतना बड़ा बात बोल देते हैं आप। आइए, तो मैंने यहाँ से क्या कहा, मैंने यहाँ से कहा कि जैसे ये आठ बजे चला, ये साढ़े आठ बजे चला, दोनों को एक ही समय पर चलना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। तो मैंने कहा ये साढ़े आठ में चल रहा है ना, तो इसको भी साढ़े आठ में चला दो। यानी देखो पहली बात, ये हमारा टाइम था, उसके आधार पर ये स्पीड आ गया और ये हमारा डिस्टेंस आ गया। यानी इस पूरे के पूरे डिस्टेंस की बात करते हैं तो पूरा का पूरा डिस्टेंस हमारा कितना है, तो पूरा का पूरा डिस्टेंस हमारा अट्ठाईस किलोमीटर है। पूरा का पूरा डिस्टेंस कितना है, अट्ठाईस किलोमीटर। अब मैंने कहा कि साढ़े आठ में ये गाड़ी चली है ना, तो इसे भी साढ़े आठ में चलाओ, यानी आधा घंटा और आगे भगा दो। कितना घंटा, आधा घंटा, यानी साढ़े आठ में ये यहाँ पर होगा। अब साढ़े आठ में ये यहाँ पर होगा तो कितना भाग गया होगा, तो मेरे भाई एक घंटे में ये बंदा सात किलोमीटर जाता है।
जो ट्रेन है एक घंटे में कितना, एक घंटे की रफ्तार उसकी सात की है, तो एक घंटे में अगर वो सात जाता है तो यहाँ आधे घंटे में कितना जाएगा, तो आधे घंटे में वो साढ़े तीन किलोमीटर जाएगा। अट्ठाईस किलोमीटर की जर्नी में साढ़े तीन किलोमीटर जाया जा चुका है, तो टोटल मिलाकर कितना बच गया, तो साढ़े चौबीस किलोमीटर बच गया, जिसकी यात्रा करना बाकी है। अब मजे की बात है, अब मेरे भाई इन दोनों के बीच में कितने की दूरी है, साढ़े चौबीस किलोमीटर। अब सेम टाइम पर जब कोई बंदा यहाँ से निकले और जब कोई यहाँ से निकले तो हम निकालते हैं रेट ऑफ स्पीड नाम का। तो हम यहाँ बोलेंगे सर टाइम बराबर DISTANCE दोनों के बीच में कितना है, तो बोलोगे DISTANCE हमारा साढ़े चौबीस का है, ठीक है। अब ये भाई यहाँ से ट्रेन चला और ये हमारी कार यहाँ से चली, तो दोनों के स्पीड को जोड़ दो, आठ जमा सात यानी पंद्रह जोड़ दो, दशमलव हटाओगे नीचे डेढ़ सौ आ जाएगा। पाँच से काटोगे पाँच चौके बीस, पाँच नवा पैंतालीस, और पाँच से काटोगे तुम्हारा तीस आ जाएगा। यानी यहाँ इतना आवर है। अब चूंकि ये आवर है, मिनट में बदलने के लिए क्या करेंगे, इंटू हम साठ कर देंगे, ताकि हमारा क्या हो जाएगा, मिनट में बदल जाएगा, यानी इतना मिनट। उनचास का दोगुना अगर हम बात करते हैं तो तुम्हारा कितना हो जाएगा, अट्ठानवे मिनट। और अट्ठानवे मिनट को बच्चे तुम क्या कहोगे, तो अट्ठानवे मिनट को कहोगे तुम सर साठ मिनट और अड़तीस मिनट, यानी एक घंटा अड़तीस मिनट। अब एक घंटा अड़तीस मिनट के बाद ये लोग मिलेंगे, लेकिन यहाँ एक घंटा अड़तीस मिनट का मतलब कितने मिनट पे, बहुत लोग यहाँ गलती कर देते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ से कहा था साढ़े आठ बजे ये यहाँ से चल रहा है, साढ़े आठ बजे यहाँ पर ये चल रहा है। तो अगर आप इनका मीटिंग टाइम जानोगे तो बोलोगे सर साढ़े आठ बजे दोनों चलना शुरू किए थे और एक घंटा अड़तीस मिनट पे, यानी एक घंटा अड़तीस मिनट पे मिल रहे हैं। तो पहली बात यहाँ आठ और एक नौ और ये दस बज के आठ मिनट पे, यानी यहाँ पर ये मिल जाएंगे। ये हमारा करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी जो होगा बिल्कुल सही उत्तर होगा, ठीक है। तो समझ गए, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, भौकाल लेवल का क्वेश्चन था, मजा आ गया इस क्वेश्चन को बना के। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर तीस। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तीस और भी जबरदस्त क्वेश्चन है। ये देखो क्या कहा गया, एक कार बिंदु ए से बिंदु बी की ओर बीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलना शुरू करती है। डेढ़ घंटे बाद दूसरी कार बिंदु ए से शुरू होती है और तीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलते हुए पहली कार से ढाई घंटे पहले पहुंचती है। ए और बी के बीच की दूरी क्या कहते हैं। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, मजा आ जाएगा भाई, ठीक है। <coughs> समझ गए, यहाँ पर बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। तो क्या कहा, a car starts from point A toward point B. यहाँ पर ये पॉइंट ए से कहाँ गया, तो ये पॉइंट ए से हमारा पॉइंट बी तक गया है, ठीक है। और कितने की रफ्तार से, तो बोलोगे सर बीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गया है। फिर कहा गया डेढ़ घंटे के बाद एक दूसरा कार ए से स्टार्ट होता है और वह तीस की रफ्तार से पहुंचता है और ढाई घंटे पहले पहुंच जाता है पहली कार के। ऐसे समझ लो, जैसे मानो यहाँ से कार स्टार्ट हुआ, ये चल रहा है चल रहा है चल रहा है, बीच रास्ते में ये कहीं पर है।
इस कार के डेढ़ घंटे के बाद एक और कार यहाँ से स्टार्ट होता है, ये भाग रहा है, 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 और जितने देर में ये यहाँ से यहाँ तक पहुँचता है, ये ढाई घंटे पहले डेस्टिनेशन को पहुँच जाता है। यानी ये वही वाला क्वेश्चन है एक तरीके से अगर हम बात करें, वो बस वाला और कार वाला, जिसमें बस की उसकी लुगाई भाग रही थी, झगड़ा हो गया था रात में, ठीक है, और उसके बाद ये जो है पहले फलाना किलोमीटर पीछे था, फलाने किलोमीटर आगे हो गया। यहाँ पर कहा गया है कि ये किलोमीटर पीछे नहीं है, ये मेरे भाई डेढ़ घंटा पीछे है यहाँ पर, और उसके बाद ये इससे ढाई घंटा आगे हो गया। ये क्वेश्चन में कहा गया है, ठीक है, कि इसके डेढ़ घंटे के बाद, इसके डेढ़ घंटे के बाद इसने शुरुआत की और ये ढाई घंटे पहले पहुंच गया है, ठीक है। इस तरीके से क्वेश्चन यहाँ कहा गया है। यहाँ पर पहले वाले की रफ्तार 20 बताई गई है, दूसरे वाले की रफ्तार 30 बताई गई है, और दोनों के बीच में डिस्टेंस पूछा गया है कि ये पॉइंट ए और पॉइंट बी के बीच में हमारा जो डिस्टेंस होगा वो हमारा कितना होगा। हमने कहा बिल्कुल बताएंगे भाई। <clears throat> शुरू में जो गाड़ी जा रही थी, आप ऐसे समझो जैसे मानो यहाँ पर शुरू में जो गाड़ी जा रही थी ना, उसकी रफ्तार कितनी थी, तो उसकी रफ्तार हमारी 20 की थी, और बाद में जो गाड़ी गई है इसकी रफ्तार कितने की है, तो इसकी रफ्तार 30 किलोमीटर प्रति घंटे की है। तो car travel from point A toward B travelling at a speed of 20 kilometre per hour. डेढ़ घंटे के बाद दूसरी कार स्टार्ट होती है और वो यहाँ पर जो है यहाँ पहुँचती है और रीचेस ढाई घंटा before the first car. Find the distance between A and B. तो देखो ए और बी के बीच में आपको डिस्टेंस पता करना है, और डिस्टेंस बराबर क्या हो जाता है, स्पीड इनटू टाइम। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। आप समझिएगा इस बात को यहाँ पर कि इस क्वेश्चन में हम यहाँ पर क्या करेंगे। तो इस क्वेश्चन में पहली बात तो ये डिस्टेंस हमारा कितना है, तो देखो ये गाड़ी डेढ़ घंटा चल चुकी है, तो ये डेढ़ घंटा चल चुकी, इसका मतलब यहाँ पर क्या हो गया, एक घंटे में बीस जाती है, बीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से अगर ये चल रही है तो डेढ़ घंटे में ये कितना किलोमीटर चल चुकी, तो तीस किलोमीटर मेरे भाई चल चुकी है यहाँ पे, समझ गए। उसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन में कहा गया है कि ये जो गाड़ी है ना, ये गाड़ी यहाँ पर जब पहुंची है तो ये वाली जो कार है अभी इसका ढाई घंटा पीछे है। कितने घंटा पीछे है, ढाई घंटा पीछे है, ढाई घंटा पीछे है। एक घंटे में ये 20 किलोमीटर प्रति घंटा जाती है, तो ढाई घंटे में यहाँ पर जो है ये कितना जाएगी, तो ढाई घंटे में ये 50 किलोमीटर पीछे है यहाँ पे। यानी अगर हम बात करते हैं तो नीचे वाले गाड़ी में और ऊपर वाले गाड़ी में दोनों में जो गैप आएगा डिस्टेंस का वो कितने का आएगा, 50 किलोमीटर का आ जाएगा, ठीक है। यानी इससे 50 किलोमीटर ज़्यादा ये ट्रैवल कर चुकी है। समझ रहे हो मेरी बात को। तो यहाँ पर मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि जितने समय में, जैसे मानो एक फिक्स टाइम का, जितने समय में ये गाड़ी यहाँ से यहाँ पहुंची ना, उतने ही समय में ये गाड़ी यहाँ से यहाँ पहुंच गई, यानी हमारा टाइम क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया। और अगर हमारा टाइम कांस्टेंट हो गया भाई मेरे, तो समझना इस बात को, जैसे मानो ये हमारा सपोज कर लो ये x है और ये हमारा क्या है, y है, तो यहाँ पर जो स्पीड ऑफ x होगा और स्पीड ऑफ y होगा ना, वो मेरे भाई देखो स्पीड का रेशियो जो भी आएगा, स्पीड का रेशियो अगर आप देखोगे तो स्पीड का रेशियो आपका 20 और 30 का है, तो जो भी आपका स्पीड का रेशियो होगा वहीं हमारा DISTANCE का भी रेशियो बन जाएगा दो अनुपात तीन का, क्योंकि फिक्स समय पर ये यहाँ से यहाँ भागता है और फिक्स समय पर ये यहाँ से यहाँ भागता है। जब हमारा टाइम फिक्स हो जाता है तो उस केस में यहाँ पर जो अनुपात इनके स्पीड का होता है वही अनुपात इनके DISTANCE का भी होता है। ठीक है, अब आप मुझे बताओ जो नीचे वाली गाड़ी जो एकदम नीचे से भाग रही है वो उससे कितना ज़्यादा भाग गई है, 80 किलोमीटर। यानी असल में यहाँ पर इसके DISTANCE में और इसके DISTANCE में गैप कितने का है, 80 किलोमीटर का है। तो अगर हम दोनों के DISTANCE का गैप देखें तो जैसे मानो ये DISTANCE का गैप देखें तो वन यूनिट की वैल्यू हमारी कितनी है, तो एक यूनिट का मान हमारा 80 किलोमीटर है। और अगर एक यूनिट का मान 80 किलोमीटर है, इसका मतलब अगर हम यहाँ बात करें तो ये तुम्हारा 160 किलोमीटर हो जाएगा और ये तुम्हारा कितना हो जाएगा, आठ इंटू तीन दो सौ चालीस किलोमीटर। यानी कहने का मतलब ऊपर वाली गाड़ी ने ये 160 किलोमीटर की दूरी को तय किया है और नीचे वाले ने पूरी की पूरी 240 को ट्रैवल किया है। क्वेश्चन में हमारा ए से लेकर बी तक का मान पूछा है, तो या तो 30 प्लस 60 प्लस 50 कर लो या पूरा का पूरा ए से लेकर बी तक ये तुम्हारा 240 किलोमीटर है, इसको स्वीकार कर लो, ये तुम्हारा आंसर हो जाएगा भाई। कौन सा ऑप्शन है, तो बी है। ये आपके प्री का क्वेश्चन है, देख लीजिए 3/12/2022 में पूछा गया सवाल है। अभी तक इसके सॉल्यूशन भी कहीं पर आए नहीं होंगे। जाएगा। आ जाइए इस वाले क्वेश्चन को बनाइए, एक और जबरदस्त सवाल है आप लोगों के लिए, बनाइए। क्या कहा गया, <clears throat> दो तोपें एक ही स्थान पर छह मिनट के अंतराल पर दागा जाता है। उस स्थान की ओर चला जा रहा एक व्यक्ति देखता है कि दो बंदूकों की आवाज सुनने के बीच में पांच मिनट बावन सेकंड का अंतराल है। यदि ध्वनि की चाल 330 मीटर पर सेकंड है तो व्यक्ति किस गति से उस स्थान की ओर आ रहा है, हमसे ये पूछा गया है। ठीक है, नॉर्मली अगर कोई जाएगा मेरे भाई तो छह मिनट लगेगा। ठीक है, चूंकि व्यक्ति जो है उसके तरफ आ रहा है, उस स्थान की ओर चल रहा है, तो उसे पांच मिनट बावन सेकंड लगते हैं। यानी अगर यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले स्पीड ऑफ मैन हो गया और स्पीड ऑफ हमारा क्या हो गया, गन हो गया। मैन का स्पीड के लिए यहाँ पर क्या करोगे, दोनों टाइम का डिफरेंस। अगर ये देखोगे छह मिनट, छह मिनट का मतलब कितना होता है, 360 सेकंड होते हैं, और इसकी वैल्यू बात करोगे तो ये तुम्हारा हो जाएगा तीन सौ बावन सेकंड हो जाएगा ना, पाँच मिनट तीन सौ और बावन सेकंड, यानी डिफरेंस कितने का, तो बोलोगे सर डिफरेंस जो है वो हमारा कितने का है, आठ का है। और यहाँ पर गन के बारे में बात करें यानी टी टू, तो टी टू तुम्हारा कितना हो जाएगा, तीन सौ बावन हो जाएगा मेरे भाई। तो यहाँ पर कर लो तीन सौ बावन। रेशियो की अगर बात करोगे आठ से एक बार में, और आठ का चार गुना बत्तीस, आठ का चार गुना बत्तीस, यानी स्पीड का रेशियो चवालीस और एक का हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, चलिए अब यहाँ पर क्वेश्चन में क्या कहा गया, तो क्वेश्चन में कहा गया कि साउंड की स्पीड 330 मीटर पर सेकंड है, यानी अगर हम बात करते हैं तो इसकी वैल्यू हमारा 330 दिया गया है, तो हमसे यहाँ पर एक का मान पूछा है, यानी ये जो 330 है हमारा ये कितने की वैल्यू है, तो ये हमारा जो है वो 44 की वैल्यू है। अगर ये 44 की वैल्यू है तो 1 की वैल्यू कितनी होगी, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आ जाएगा। लेकिन ये तो मीटर पर सेकंड में आएगा और हमसे किस में पूछा गया, किलोमीटर पर आवर में।
मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करने के लिए अठारह बटे पाँच से गुना करते हैं और ये हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। ग्यारह से आप काटेंगे तो ग्यारह से तीस बार में कटेगा, ग्यारह से आप काटेंगे चार बार में, दो से दो बार में, दो से पंद्रह बार में और दो से आपका ये नौ बार में और पाँच से आप काटेंगे तो कुल मिलाकर तीन बार में। आंसर हमारा कितना आ जाएगा? सत्ताईस। ऑप्शन नंबर कौन सा आंसर है? बी फॉर बाहुबली जो है वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। पूरा का पूरा ट्रेन हम आपको अगले दस मिनट में पूरा का पूरा क्लियर करा देंगे, कभी जीवन में दिक्कत नहीं आएगी। ट्रेन में अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, तो ट्रेन में जो होता है कई सारे केस होते हैं। पहला कि अगर कोई ट्रेन किसी पोल को क्रॉस करे, दूसरा कोई ट्रेन किसी प्लेटफॉर्म को क्रॉस करे, तीसरा अगर कोई ट्रेन जो है हमारे किसी दूसरे ट्रेन को क्रॉस करे। कई सारे संभावनाएँ होती हैं। तो हमने कहा कि केस नंबर वन समझते हैं यहाँ पर। तो केस नंबर वन की अगर हम बात करते हैं तो ये हमारा क्या हो जाता है कि जब आपका कोई भी ट्रेन जो है वो किसी भी ऐसे एकदम पोल को, पर्सन को या मुन्ना या मुन्नी को ट्रैवल कर रहा है, और ये हमारा कुछ इस प्रकार का ट्रेन है, आप ऐसे समझ लीजिए यहाँ पर ये ट्रेन ने किसी पोल को ट्रैवल कर लिया, इसको ट्रैवल कर लिया। केस नंबर हमारा टू क्या हो जाता है कि भाई ये जो ट्रेन है ना, ये हमारा जो है, देखो बहुत वाहियात ड्राइंग है, समझ जाना बस भावनाओं को, ये किसी प्लेटफॉर्म को जो है यहाँ पर क्रॉस कर रही है। किसको क्रॉस कर रही है मेरे भाई यहाँ पर? तो कोई प्लेटफॉर्म है उसको यहाँ पर क्रॉस कर रही है, घर बना दिया जाकि प्लेटफॉर्म है, समझ जाओ। केस नंबर थ्री हमारा क्या होता है? केस नंबर थ्री यहाँ पर ये होता है, प्लेटफॉर्म हो गया, ब्रिज हो गया, कुछ भी हो गया। केस नंबर थ्री यहाँ पर ये होता है कि जो हमारी ये ट्रेन है, ये ट्रेन जो है हमारी सामने से किसी ट्रेन को ट्रैवल करती है, यानी या तो जो है एक ही दिशा में ट्रैवल कर रही ट्रेन को पार करेगी, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि ये जो ट्रेन है हमारी यहाँ पर कुल मिलाकर ये अपोजिट डायरेक्शन में आ रही ट्रेन को ट्रैवल करती है या पार करती है। सारे केस में एक ही पूछा जाता है और वो हमारा यही होता है कि टाइम कितना लगेगा एक तरीके से। भाई साहब एक कह रहा है नशा होता है क्या सर? अरे बदनाम कर रखा आप लोगों ने यार, एनर्जी ड्रिंक है मेरे भाई, पढ़ लेना, जीरो परसेंट अल्कोहल और ये चीज़ें हैं, काहे इतना डर रहे हो मेरे भाई? शिक्षक आदमी है, सही बताएँगे, गलत नहीं बताएँगे, समझे? <laughs> चलो आ जाओ। तो यहाँ पर क्या हुआ कि पर्सन को पार कर रहा है, घर को पार कर रहा है या ट्रेन्स को पार कर रहा है। जीवन में हमेशा इस बात को ध्यान रखना। अच्छा, पर्सन वाले केस में भी दो केस होता है, एक जब इस व्यक्ति की हमारी चाल जीरो हो और दूसरा जब इस व्यक्ति की हमारी कुछ ना कुछ चाल हो। जैसे कहते हैं ना, मैंने मरे हुए हाथी को चलते हुए देखा, कहने का मतलब जब मैं चल रहा था तो मैंने देखा रास्ते में कि एक हाथी मरा है, समझ गए बात को यहाँ पर। तो उसी तरीके से जैसे मानो कि ट्रेन चल रही है और ट्रेन चल रही है तो एक इंसान या तो इधर चल रहा है या फिर एक इंसान ट्रेन की तरफ चल रहा है। तो कई सारे हमारे केसेस हो जाते हैं, हमें उसमें समझना होता है।
तो सारे केसेस को हम समझेंगे यहाँ पर। मैंने कहा दस मिनट में पूरा समझा दूंगा। सभी केसेस में एक ही चीज़ पूछी जाती है, टाइम। हमेशा याद रखो टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, तो टाइम का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड। क्या होता है मेरे भाई? Distance upon speed. तो कभी भी अगर आप यहाँ पर ऐसे सवालों को सॉल्व करना तो डिस्टेंस के केस में देखना कि किसके किसके पास डिस्टेंस है। केस नंबर वन में जो डिस्टेंस होगा ना वो ट्रेन के पास होगा, यानी ट्रेन की लंबाई दी होगी, इंसान की कोई डिस्टेंस नहीं होती है, पोल का कोई डिस्टेंस नहीं होता है, ठीक है। यानी इंसान 100 मीटर लंबा है ये नहीं दिया जाएगा, ट्रेन 100 मीटर लंबा है ये जरूर दिया जाएगा। तो यहाँ डिस्टेंस के केस में क्या लोगे, तो डिस्टेंस के केस में लेंथ ऑफ ट्रेन लोगे, ठीक है। अब उसके बाद बात आते हैं स्पीड के केस में कि स्पीड के केस में क्या लेंगे। स्पीड के केस में डिपेंड करता है। अगर मान लो यहाँ पर कि इंसान की स्पीड जो है यहाँ पर, अगर मानो ये वाला केस है हमारा कि स्पीड जीरो है, तो उस केस में सिर्फ यहाँ पर ट्रेन का स्पीड लोगे। अगर मानो स्थान स्थिर है, रुका हुआ है, हम चल ही नहीं रहे हैं और हमको एक ट्रेन पार करके चली गई, यानी हम एकदम पोल बने हुए हैं, तो अगर हम पोल बने हुए हैं यहाँ पर ना, तो पोल वाला केस यही रहता है कि टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन स्पीड, यानी length of train upon speed of train. अब दूसरा केस यहाँ पर क्या हो जाता है, दूसरा केस यहाँ पर यह हो जाता है कि जब इंसान ट्रेन के तरफ जा रहा है या ट्रेन से दूर जा रहा है, तो उस केस में टाइम क्या होगा। रटना कुछ भी नहीं है, बस समझना है। तो टाइम बराबर क्या होगा, डिस्टेंस, क्योंकि इंसान के पास कोई भी डिस्टेंस नहीं होता है, इंसान के पास कोई भी डिस्टेंस नहीं होता है। अगर मानो यहाँ पर कि जिस रास्ते में ट्रेन चल रही है उसी रास्ते में इंसान भी चल रहा है, दोनों सेम डायरेक्शन में, तो स्पीड में हमेशा याद रखना ट्रेन के स्पीड में से इंसान के स्पीड को माइनस कर दिया जाएगा। और अगर मानो यहाँ पर मेरे भाई <clears throat> ठीक है कि दोनों के दोनों अपोजिट डायरेक्शन में, इधर से ट्रेन आ रहा है, सामने से इंसान आ रहा है, तो उस केस में क्या होगा, लेंथ तो अभी भी आप ट्रेन का ही लोगे, स्पीड के जगह पे क्या हो जाएगा, तो ट्रेन का स्पीड प्लस यहाँ पर मैन का स्पीड ये आप ले लोगे। यानी मैन वाले केस में तीन केस बनते हैं। पहला, जब वो रुका हुआ है तो उसकी स्पीड मत लो, दूसरा, जब वो ट्रेन वाली दिशा में चल रहा है तो स्पीड माइनस में लो, तीसरा, जब वो ट्रेन से विपरीत में चल रहा है तो इतना ले लो। फिर उसके बाद बात आता है मेरे भाई यहाँ पर प्लेटफॉर्म वाले केस में। इसे हम क्या कहेंगे, तो इसे हम कहेंगे यहाँ पर प्लेटफॉर्म कह लो मेरे भाई यहाँ पर। तो प्लेटफॉर्म वाले केस में क्या होता है कि प्लेटफॉर्म वाले केस में आप देखोगे टाइम निकालने की बात सोचोगे तो टाइम बराबर हो जाएगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड। अब इस केस में क्या होता है, इसके पास भी लेंथ है और इसके पास भी लेंथ है। जैसे मानो ट्रेन की लंबाई 100 मीटर, प्लेटफॉर्म की लंबाई 600 मीटर, तो यहाँ क्या करोगे, तो डिस्टेंस के केस में आप यहाँ ट्रेन का भी स्पीड लेंथ लोगे और प्लेटफॉर्म का भी लेंथ लोगे, ठीक है। और बात करते हैं यहाँ पर स्पीड के मैटर में, तो भैया इसके पास स्पीड होगी, इसके पास कोई स्पीड नहीं होगी, किसी प्लेटफॉर्म पे के पास, किसी ब्रिज के पास कोई स्पीड नहीं होती है। तो स्पीड के केस में मात्र हमें क्या लेना है, तो स्पीड ऑफ हमें ट्रेन लेना है।
ठीक है, अब आ जाते हैं तीसरे वाले पॉइंट पे कि जब कोई ट्रेन किसी दूसरे ट्रेन को क्रॉस करती है, तो जैसे ये वाला केस हो गया, टाइम के जगह पर क्या लेंगे, तो टाइम के जगह पर जो है यहाँ पर टाइम बराबर डिस्टेंस अपॉन स्पीड, तो डिस्टेंस में क्या लोगे, तो पहले ट्रेन का लेंथ और यहाँ दूसरे ट्रेन का लेंथ, दोनों का लेना यहाँ पर। समझ में आ गया बात यहाँ पे। और बात करते हैं अगर दोनों ट्रेन एक ही दिशा में जा रही है ना, तो पहले वाले की स्पीड से दूसरे वाले के स्पीड को क्या करना, घटा देना। ठीक है, और यहाँ केस नंबर टू हमारा क्या हो जाएगा, केस वाला टू जब हमारा एक ही दिशा में जाए तो उस केस में टाइम बराबर, क्या ये देखो लेंथ दोनों के पास है, तो हाँ सर लेंथ तो दोनों के पास है, तो दोनों के पास लेंथ है तो length of T one plus length of T two, और स्पीड हमारा किसके पास है, दोनों के पास है और अपोजिट डायरेक्शन में आ रहे हैं, तो यहाँ पर speed of train one plus speed of क्या हो जाएगा, ट्रेन नंबर टू हो जाएगा। रटने की कोई आवश्यकता नहीं है, सिर्फ मैंने यहाँ पर जो है वो समझाया है तरीके से आप लोगों को यहाँ पर कि आप कैसे इस सवाल को शॉर्ट में समझ सकते हैं यहाँ पर कि कैसे कब लेंथ लेना होता है, कैसे कब यहाँ पर स्पीड लेना होता है, क्योंकि आने वाले सारे के सारे सवाल इसी पर आधारित होंगे। जैसे मानिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, रेलगाड़ी की लंबाई दी है और कहा गया वह बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से चल रही है। फिर कहा गया सात सौ दस मीटर किसी लंबे प्लेटफॉर्म को पार करने में कितना समय लगेगा, आ गया ना। और ये किसमें पूछा गया है, लास्ट CGL mains में, अब से चार महीना पहले जो मेंस हुआ है उसमें, क्योंकि मुझे पता है कि पूछा क्या जा रहा है पेपर में और कंसेप्ट भी क्या है। अब बच्चा सबसे पहले पढ़ेगा तो वो क्या बोलेगा, बोलेगा सर रेलगाड़ी जो है ना, आप गौर से देखो तो किसको पार कर रही है, तो प्लेटफॉर्म को पार कर रही है। ठीक है, तो स्पीड बराबर क्या होगा, स्पीड बराबर हो जाएगा डिस्टेंस अपॉन टाइम। अब जब एक रेलगाड़ी किसी प्लेटफॉर्म को पार करती है तो डिस्टेंस हमारा क्या क्या ले सकते हो, तो यहाँ पर ट्रेन का भी डिस्टेंस ले सकते हो और प्लेटफॉर्म का भी डिस्टेंस ले सकते हो। यानी याद रखना डिस्टेंस के केस में आप यहाँ पर जो है वो लेंथ ऑफ ट्रेन भी लोगे और यहाँ लेंथ ऑफ प्लेटफॉर्म भी लोगे। समझ गए आगे बात यहाँ पे। और ये <clears throat> यहाँ पर है ना, ये टाइम बराबर और स्पीड, और स्पीड के केस में क्या लोगे, तो भाई ट्रेन की स्पीड होती है लेकिन यहाँ प्लेटफॉर्म की कोई स्पीड नहीं होती है। प्लेटफॉर्म की कोई स्पीड होती है नहीं होती है, तो यानी प्लेटफॉर्म का स्पीड नहीं होता है, सिर्फ किसका स्पीड होता है, तो ट्रेन का होता है। अब अगर हम बात करते हैं तो ट्रेन जो है वो कितना मीटर लंबा है, तीन सौ तीस मीटर लंबा है। प्लेटफॉर्म हमारा कितना मीटर लंबा है, तो प्लेटफॉर्म हमारा सात सौ दस मीटर लंबा है। और स्पीड की बात हम करते हैं, स्पीड हमारा कितना हो जाएगा, बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। स्पीड को जब आप बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा लिखोगे तो ये उचित नहीं है, क्यों, क्योंकि ये मीटर में है, तो इसको मीटर पर सेकंड में बदलो, और मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए किससे गुना करोगे, पाँच बटे अट्ठारह से। ठीक है, तो मल्टीप्लाई कर लो मेरे भाई, अठारह से काटोगे कितनी बार में, चार बार में। तीन सौ तीस और सात दस सौ दस कितना हो जाएगा तुम्हारा, एक हज़ार चालीस हो जाएगा। और बट्टे में कितना हो जाएगा, तो बट्टे में हमारे बीस हो जाएगा। करेक्ट आंसर हमारा कितना आ जाएगा, तो करेक्ट आंसर बावन सेकंड हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा बिल्कुल सही आंसर है मेरे भाई। क्लियर है? बहुत शानदार सभी को। मज़ा आ रहा है? TIME SPEED-DISTANCE समझ में आ रहा है? ये बताओ पहले। बहुत तेज भगाना नहीं चाहता क्योंकि आप में से कई ऐसे स्टूडेंट होंगे जो फिर से इस साल जो आपका पेपर होगा अप्रैल में प्री का, आप उसको भी देंगे। तो कंसेप्ट अगर क्लियर नहीं है ना, अगर अभी ढंग से नहीं पढ़ा तो शायद उस प्री में भी तुम्हें दिक्कत आएगी, उसके मेंस में भी दिक्कत आएगी। तो मेरा कोशिश यहाँ पर यह है कि मैं ऐसा पढ़ा दूँ कि साल में जितने भी पेपर दोगे ना, सारे के सारे आपके निकलते जाएं बैक टू बैक। जैसे एक झटके में मैंने पांच सरकारी नौकरी निकाली थी, तो यहाँ पर आपका भी एक झटके में पांच सरकारी नौकरी हो जाए भाई। ठीक है, आ जाइए क्वेश्चन नंबर सैंतीस देखते हैं क्या कहा है। 240 मीटर लंबी ट्रेन किसी 360 मीटर के लॉन्ग टनल को पार करती है कितने में? 30 सेकंड में। तो बताओ ट्रेन की रफ्तार क्या है। ठीक है, तो आप मुझे बताओ, पूरी दुनिया को ये बात पता है कि जब ट्रेन किसी टनल को, प्लेटफॉर्म को, एक्स वाई जेड को, किसी को भी मेरे भाई पार करती है, तो सीधी सी बात है, हो जाता है टाइम बराबर। डिस्टेंस के केस में क्या लेते हैं, तो ट्रेन का भी यहाँ पर लेते हैं और साथ में यहाँ पर जो है डिस्टेंस में हम यहाँ टनल का भी लेते हैं मेरे भाई, दोनों का यहाँ पर लेंथ लेते हैं। और स्पीड के केस में मात्र यहाँ पर किसका स्पीड लेंगे, तो ट्रेन का स्पीड लेंगे। अब अगर देखोगे आप यहाँ बोलोगे तो सर कितने टाइम में उसने क्रॉस किया है, तो बोलोगे 30 सेकंड में। और दोनों का यहाँ डिस्टेंस देखो 240 360 यानी कुल मिलाकर 600 हो जाएगा। और यहाँ स्पीड ऑफ ट्रेन की अगर हम बात करेंगे तो ये मानो एक्स हो जाएगा। 30 ने इसे काटा तो सही, लेकिन कितनी बार में, 20 बार में। तो x की वैल्यू आ गई 20 मीटर पर सेकंड। ये मीटर पर सेकंड है मुन्ना, पूछा गया किलोमीटर में, तो किलोमीटर में पूछा गया तो क्या करोगे, मीटर से किलोमीटर में जा रहे हो तो अठारह बटे पाँच से गुना करना तो जन्म सिद्ध अधिकार बनता है, यानी करेक्ट आंसर कितना आ जाएगा, बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा। कितना आ जाएगा, बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा आ जाएगा। Correct answer option number C for चाचा विधायक है हमारे करेक्ट आंसर। ये देखिए इस क्वेश्चन में आपको मेरी आवश्यकता पड़ेगी, ये एक बढ़िया क्वेश्चन है। यहाँ पे देखो, कोहरे में चलने वाली एक गाड़ी समान दिशा में 6 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलने वाले एक व्यक्ति को पार करती है। वह गाड़ी को 4 मिनट तक देख सकता है। यदि दृश्य जो है 200 मीटर का है तो गाड़ी की चाल कितनी है। A carriage driver driving in a fog passed a man who was walking at a rate of 6 kilometer per hour in the same direction. He could see the carriage for 4 minutes and if visibility was 200 meter, speed of the carriages. कभी भी इस बात को ध्यान रखना कि ऐसे वाले सवाल जहाँ पर आते हैं कि कोई गाड़ी कोहरे में चल रहा है, कोई गाड़ी कहीं सड़क पे चल रहा है, कोई व्यक्ति को उसे पार कर रहा है, कोई व्यक्ति उसे फलाने मीटर तक देख सकता है, कोई व्यक्ति फलाने मीटर तक उसे पहचान सकता है, इस तरीके से करके वह गाड़ी उसके पीछे से आई, आगे निकल गई, ऐसे करके कई सारे सवाल यहाँ पर दिए गए होते हैं। इन सवालों का सबसे शॉर्ट मेथड होता है हमारे पास, और इनका शॉर्ट मेथड यहाँ पर ये होता है कि आपको पता क्या करना है, तो गाड़ी का रफ्तार पता करना है। गाड़ी का रफ्तार पता करने के लिए आपको यहाँ पर DISTANCE भी पता करना होगा और समय भी पता करना होगा। तो समय तो साफ लफ्ज़ में इन्होंने लिख रखा है कि यहाँ पर जो है he could see the carriage for four minute, कहने का मतलब उस पूरे गाड़ी को, ठीक है, उस इंसान को दूर तक पार करने में देखो क्या होता है, पीछे से गाड़ी आती है, इंसान चल रहा होता है और फिर वो गाड़ी धीरे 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 करके इंसान को पार कर देती है। तो अब असल में यहाँ पर क्वेश्चन में यहाँ पर ये कहा जाता है कि यहाँ से गाड़ी को आने से लेकर, ये पीछे से कोई मतलब नहीं बनता है, गाड़ी को आने से लेकर पार करने तक में पूरा का पूरा लगा यहाँ पर चार मिनट। तो इसमें हम लगाते हैं रिलेटिव स्पीड। अब रिलेटिव स्पीड लगाते हैं तो टाइम के बारे में तो हमें पता है कि टाइम हमें कितना लेना है, चार मिनट लेना है, इसमें हमें कोई संदेह नहीं है। DISTANCE के बारे में पता नहीं होता। तो DISTANCE के बारे में यहाँ पर हम दो प्रकार के DISTANCE लेते हैं। एक तो DISTANCE यहाँ पर ये हो जाता है कि ये व्यक्ति ने कितना दूरी तय किया है, ये आपका DISTANCE हो जाएगा कि DISTANCE ट्रेवल बाय मैन, और उसके बाद यहाँ पर ये कितना मीटर तक देखा जा सकता है, एक हमारा हो जाता है वो कि ये विजिबिलिटी कितने की है। तो यानी ये प्रोसेस में दूरी कितना तय हुआ है वो ले लीजिए और समय कितना लगा वो ले लीजिए, तो इससे आप कैरेज का रफ्तार पता लगा पाएंगे। दूरी की जहाँ तक बात आती है तो वो इंसान यहाँ पर कितना दूरी तय करता है चार मिनट में, एक तो वो हो जाएगा क्योंकि चार मिनट में गाड़ी यहाँ से यहाँ पहुँचेगी और चार मिनट में इंसान यहाँ से यहाँ पहुँचेगा, तो उस इंसान का DISTANCE ट्रैवल कर लो और साथ में विजिबिलिटी जो उस इंसान की है जहाँ तक वो गाड़ी को देख सकता है वो ले लो यहाँ पर मेरे भाई, ठीक है। तो वही बात है। तो DISTANCE के केस में आप यहाँ क्या करोगे, तो पहले DISTANCE ट्रेवल बाय मैन यहाँ ले लेते हैं। तो मैन यहाँ कितना DISTANCE ट्रेवल करेगा, तो DISTANCE बराबर स्पीड इंटू टाइम। स्पीड कितना है छः किलोमीटर प्रति घंटा, मीटर पर सेकंड में बदलेंगे तो पाँच बटे अठारह में, यानी यहाँ पर एक सेकंड में कोई इतना DISTANCE ट्रैवल कर सकता है। तो हमें यहाँ कितने मिनट में करना है मेरे भाई, चार मिनट। चार मिनट का मतलब कितना हो जाएगा, दो सौ चालीस सेकेंड। समझ गए यहाँ पे। तो एक सेकंड में इतने मीटर की दूरी, तो चार मिनट में वो कितना ट्रैवल करेगा इंसान दूरी को, वो कहा गया। छः से अगर आप काटेंगे तीन बार में और तीन से यहाँ पर काटेंगे अस्सी बार में, तो बोलेंगे सर चार सौ मीटर, यानी वह इंसान चार मिनट में चार सौ मीटर भाग सकता है। वह इंसान चार मिनट में चार सौ मीटर की दूरी को तय कर सकता है। समझ गए यहाँ पे। तो अब इस वाले इक्वेशन में आते हैं और वापस देखते हैं कि कैरेज का स्पीड जो होगा वो कितना होगा। तो DISTANCE, एक तो इंसान का DISTANCE और इंसान का DISTANCE कितना है तो चार सौ है। साथ में यहाँ पर अगर आप बात करोगे तो विजिबिलिटी कितने की है तो दो सौ की है, यानी इतने मीटर की DISTANCE हो गई। ये हमारा हो गया DISTANCE। और बट्टे में अगर हम बात करते हैं यहाँ टाइम के बारे में, तो हमारा टाइम कितना हो जाएगा चार मिनट। चार मिनट का मतलब कितना हो जाएगा सेकंड में, तो चार इंटू साठ हो जाएगा। तो हम बोलेंगे सर छः सौ हो गया हमारा ऊपर, ठीक है। <clears throat> अच्छा, ये जो आ जाएगा ये आपका किस में आएगा, तो ये मीटर हो गया, ये सेकंड हो गया। अब मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में गुना करने के लिए क्या करते हैं, अठारह बटे पाँच, तो लपेट देंगे भाई छः सौ और बट्टे में कितना हो जाएगा दो सौ चालीस और इंटू कितना हो जाएगा अट्ठारह और बट्टे में हो जाएगा पाँच। ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा।
ठीक है, अगर हम बात करते हैं, कहाँ गया हो, हम्म, तो अगर हम यहाँ बात करते हैं तो ये हमारा इससे ख़त्म हो गया। आप करोगे तो 12 से 5 बार में और 12 से 2 बार में, 5 से 5 ख़त्म, 2 से 9 ख़त्म, करेक्ट आंसर कितना आ जाएगा, 9 किलोमीटर प्रति घंटा। तो ये क्वेश्चन जो है यहाँ पर, ये क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है इस केस में, तो हमेशा ध्यान रखना है। यहाँ पर मैंने क्या कहा कि जो एक तरीके से इंसान जो चाल चल रहा है, जो डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा है वो भी ले लो, साथ में यहाँ पर जो कोर है जहाँ तक आप देख सकते हो वो भी ले लो, तो डिस्टेंस के जगह पर आप यहाँ दोनों ले लो। उसके बाद अगर हम बात करते हैं यहाँ समय के बारे में, वो आपको पता ही है।
इसके अलावा किसी भी भाई का कोई भी डाउट रहता है तो इस कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बता देना, मैं पर्सनली आप लोगों के हर एक कमेंट का रिप्लाई कर दूंगा।
तो ऐसे।
अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, जानकारी मिली, आप सेटिस्फाई हुए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और आगे लोगों तक भी अपने शेयर ज़रूर करिएगा। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। मन लगाकर तैयारी करिए, मेरी पूरी शुभकामनाएं आप लोगों के साथ हैं। और हमेशा एक बात कहता हूं कि सिलेक्टेड हैं, सिलेक्शन दिलाएंगे, इंस्पेक्टर हैं, इंस्पेक्टर बनाएंगे। बढ़िया तरीके से मेहनत करिए, बाकी आपका बड़ा भाई आपके लिए खड़ा है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।